साथियों एक छोटा सा मुझे सवाल बताइए, वो ये है कि <clears throat> 95 degree का जो कोण है ये अधिक कोण है कि न्यून कोण है? जल्दी से सभी साथी कमेंट करेंगे फटाफट, मैं सबका कमेंट देखूंगा आ, क्योंकि मैं पढ़ा चुका हूं तो रिवीजन जरूरी है थोड़ा बहुत। हम्म ये 95 डिग्री का जो एंगल है वो किस तरह का एंगल है बताइए। कमेंट सबके दिख रहे हैं मुझे, कोई दिक्कत नहीं, चलो ठीक है, कोशिश करना है। ये है D E L E D maths, hmm done, ठीक है। आशिता ने जवाब दे दिया है, दीपेंद्र जी ने बता दिया, समरीन, रुचि साख्या, गौतम पटेल, आरती चौधरी, उर्वशी वर्मा, सुप्रिया त्रिपाठी, प्रीति, फिजा खान और मिथिलेश। ठीक है, कोशिश करने में क्या जाता है। ये अधिक कोण है, नब्बे से अधिक है। अरे वो तो हमें भी दिख रहा है, हाँ? चश्मा भी लगाए दूठी। ठीक है, हम्म आ, आगे बढ़ते हैं। टॉपिक और मुख्य पॉइंट क्या है, कल मैंने फार्मूले लिखवाए थे, कल मैंने आपको सूत्र लिखवाए थे कि भैया बाबू राजा लिख लो, इस पे हम लोग क्वेश्चन करेंगे। तो कुछ लोग तो लिखे थे और कुछ लोग लजा रहे थे, नहीं लिखे, तो नहीं लिखे तो वो जाने उनका काम। हाँ, एक ये त्रिभुज दिया है जो समद्विबाहु त्रिभुज है और इसकी दो भुजाएं बराबर हैं आपस में। ये पाँच सेंटीमीटर है और ये भी क्या है, पाँच है, और ये आठ सेंटीमीटर है। रियल में कितना है इससे मतलब नहीं है, ये हमारी तरफ से माना गया है। ठीक है, आप लोग ये बताओ मुझे कि इस त्रिभुज का अगर हम क्षेत्रफल निकालेंगे तो कितना आएगा? What is the area of this triangle, और किस तरीके से निकालोगे ये भी बता दो मुझे। चलो कोशिश करके देखो एक बार। कल मैंने सूत्र बताया था, तो कौन सा सूत्र इसमें लगेगा? पहले तो आप ये बताओ यहाँ पर सूत्र कौन सा लगेगा। कौशल्या मौर्य जी गुड इवनिंग। सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दीजिए आप। आइए देखिए साथियों, इसमें दो साइड बराबर हैं, एक अलग है, तो हम यहाँ पर मानेंगे। हम्म हाल यहाँ पर लिखिए, माना लिख लीजिए इसको, ए बी सी मान लीजिए तीनों भुजाओं को। ठीक है, क्या मानोगे? ए बी सी लिखिए। यहाँ ए बराबर चलो पाँच सेंटीमीटर, बी बराबर भी पाँच सेंटीमीटर और सी बराबर आठ सेंटीमीटर। इनके नाम भी हम लिख देते हैं ए बी सी, ठीक है, डन। अब समझना भाई समरीन बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो ये तीन भुजाएं हो गई साथियों। इस तरह के क्वेश्चन में मैंने कहा था कि सबसे पहले आप इनके अर्ध परिमाप निकालेंगे, आप अर्ध परिमाप निकाल करके फिर त्रिभुज का जो क्षेत्रफल का सूत्र होता है हीरोन फार्मूला, उसको लगाएंगे और आंसर आएगा, ठीक है। आइए तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम त्रिभुज का अर्ध परिमाप निकालेंगे। S equal half A plus B plus C, final में half A plus B plus C, ये अठारह बटा दो, हाँ पाँच पाँच दस आठ अठारह इक्वल नौ सेंटीमीटर। यानी जो यस का मान आया कितना आया, नाइन सेंटीमीटर। अब हम त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र लगाएंगे इधर साइड में, देख लो, ठीक है। त्रिभुज का क्षेत्रफल, ये फार्मूला आप सबको पता है, क्या है, अंडर रूट के अंदर में S into S minus A S minus B S minus C, ये क्या है, सूत्र है, ठीक है। मास्टर किंड जी बताइए, ठीक है, जल्दी करिए। अब इस फार्मूले में कौन कौन है जो मान रख लेगा भाई, कमेंट में सबका देख पा रहा हूं फोन में, कितने लोग हैं जो मान रख लेंगे, हम्म कितने लोग हैं जो इसके मान रख लेंगे। ये फालतू का कमेंट कर रहा है, इसे हाइड करो, फालतू वालों को ब्लॉक करो भाई, जो पढ़ रहा है सिर्फ उसी को रखो बस। चलो, तो यस का वैल्यू कितना है, नाइन है, तो ये नाइन माइनस ए का मान कितना है, बोलो फट से, फिजा खान कितना भाई, ए का मान यहाँ पे मैंने रखा था पाँच है, यस माइनस बी, बी का मान भी पाँच है, ए यस का मान नौ है, यस की वैल्यू क्या है, नाइन आई है, और ये नाइन माइनस एट दिख तो रहा है यहाँ पे, सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, नाइन इंटू ये फोर हो जाएगा, इंटू ये भी क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, इंटू वन हो जाएगा, चार चौक सोलह, सोलह नवैया भाई नौ चौक छत्तीस, चार छंग चौबीस, हासिल दो, चार तीन बारह दो चौदह, एक सौ चौवालीस आएगा।
नीचे दिख रहा है ना 144 आएगा। इसका जब वर्गमूल करोगे तो प्लस माइनस में बारह आएगा। कितना आएगा? बारह आएगा। यहाँ पे फाइनल आंसर लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? बारह सेंटीमीटर स्क्वायर। सेंटीमीटर स्क्वायर इसलिए लिखेंगे क्योंकि क्वेश्चन में जो इकाई है वो सेंटीमीटर है। समझ में आया सभी को? बोलो फट से यस। लिख लीजिए, ये आपका सवाल था जिसका सलूशन हो चुका है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। जो लोग नहीं लिख पाए वो इसे थोड़ा सा मिटा मुटा के कर लेंगे। कुछ अभ्यास प्रश्न करवा देते हैं जिससे आप फटाफट जल्दी से जल्दी क्वेश्चन कर ले जाइए। हम्म चलिए अब इसमें भुजाओं में हम चेंजिंग करेंगे, बाकी सारे रूल आप खुद से करके मुझे आंसर बताएंगे क्योंकि अभ्यास प्रश्न जरूरी है। हम्म ठीक है, कोशिश करिए एक बार। हम मान लेते हैं कि ये भुजाएं तीन सेंटीमीटर हैं, ये भी तीन सेंटीमीटर है और ये आपका पाँच सेंटीमीटर है। तो अब इसका जो क्षेत्रफल है वो कितना आएगा बताओ, कोशिश करके देखो एक बार, कितना आएगा? हम्म कितना आएगा जल्दी बोलो। चलो गौतम, रचना, समरीन, चलिए मैं बताता हूं, टेंशन मत लीजिए। देखिए थोड़ा सा हम वक्त देते हैं कि आप लोग कोशिश कर लीजिए, नहीं तो मैं बता रहा हूं। इसका भी ट्वेल्व ही आएगा, इसका भी ट्वेल्व आएगा। शॉर्टकट में करता हूं मैं इसको, ज़्यादा डिटेल में नहीं करूंगा। सबसे पहले हम यस का वैल्यू निकालेंगे। यस का वैल्यू निकालेंगे तो तीन तीन छः धन पाँच, इसको ऐसे जोड़ेंगे तो यस बराबर जो आएगा छः पाँच ग्यारह बटा दो आएगा, याद रखना, ठीक है। अब यहाँ हम सूत्र लगाएंगे, यहाँ पर याद रखना एक चीज और, ये मान लो ए, इसको बी, इसको सी, कुछ भी आप ऐसे मान सकते हो। हम्म यहाँ पर मैंने माना है, चलो इनको ए मान लेते हैं, इनको बी, इनको सी। क्लियर? थोड़ा मैं इसको शॉर्टकट में कर रहा हूं क्योंकि पहला क्वेश्चन मैंने डिटेल में किया था। अंडर रूट यस, यस का मान ग्यारह बटा दो आया है, यस माइनस ए होता है तो यस यस का मान ग्यारह बटा दो माइनस ए का मान तीन, यस माइनस बी होता है और यस माइनस सी, क्लियर? सभी को समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं? चलिए इनको हल करते हैं। ये हो जाएगा आपका ग्यारह बटा दो, इनको आप वन छिपा लीजिए, ग्यारह कम ग्यारह, दो तिहाई छः, फाइनल में हो जाएगा ग्यारह माइनस छः बटा दो। इनको वन छिपाइए, ग्यारह माइनस दो तिहाई छः बटा दो। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं इसमें, नहीं। इन पे भी नीचे वन करिए, ग्यारह माइनस दस बटा दो। कितना आएगा भैया जो आप लोग कर लिए हो? हाँ लक्ष्मी शर्मा, कुछ समझ में आ रहा है कि बस ऐसे हाई बाय हो रहा है? अब ये ग्यारह बटा दो इंटू इसमें से घटेगा तो पाँच बटा दो आएगा, हाँ ये भी पाँच बटा दो आएगा, ये आपका एक बटा दो आएगा। इनको आप हल करेंगे फाइनल में कितना आएगा भैया देखो, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, बड़ा अजीब टाइप का आ रहा ना ये। और ये पचम पच्चीस, ग्यारह से आप इसमें गुणा कर लीजिए, ज़्यादा लफड़ा होगा तो हम कुछ नहीं करेंगे, केवल उत्तर लिख देंगे बस। पहले तो देखो ये कटेगा क्या कोई, इसमें कुछ भी सिंप्लीफाई नहीं होने वाला है, क्योंकि ऊपर सभी संख्याएं अभाज्य दिख रही हैं और विषम संख्याएं हैं, नीचे भी संख्या अभाज्य ही है लेकिन सम संख्या है, ये आपस में कट नहीं रही है। तो पचम पच्चीस और ग्यारह से गुणा कर दीजिए, या ग्यारह पचे पचपन, सबका मल्टीपल कर लीजिए। पचम पच्चीस तो ग्यारह पचे पचपन का पाँच हासिल आया पाँच, ग्यारह दूना बाईस, पाँच सत्ताईस बटा सोलह। ये इसका आंसर लिख सकते हो आप, इसके आगे मुझे नहीं लगता इसमें कुछ होने वाला है। हाँ दशमलव में आप निकालोगे करोगे तो कुछ हो सकता है, लेकिन इतना ही आप लिख दोगे आंसर, ज़्यादा लफड़ा नहीं करना है। वर्ग सेंटीमीटर। देखिए क्वेश्चन उलझ क्यों गया, ऐसा क्यों आ गया पता है? क्योंकि ये कोई क्वेश्चन था नहीं, मैंने इसको बनाया था। ऐसे क्वेश्चन आपके डीएलएड की परीक्षा में तो बिल्कुल नहीं आएंगे, सिंपल से आते हैं जो हल हो जाते हैं, जैसे मैंने पहला किया था। हृदयांशी कश्यप, सुप्रिया, गौतम पटेल, कुछ समझ में आया सभी को? फट से लिख लीजिए। जितने भी हमारे नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल देर ना करें। हम्म, आगे बढ़ते हैं। चलिए, तो इस तरह के जितने भी सवाल हैं आप लोग उन्हें कर ले जाएंगे। एक और बताइए, इसमें जवाब आएगा। एक समबाहु त्रिभुज की भुजा चार सेंटीमीटर है, सुनना, एक समबाहु त्रिभुज है, हाँ, अगर उसकी भुजा चार सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल कितना होगा?
आप लोग मुझे बताओ। चलो मैं यहाँ पर फिगर बना देता हूँ, क्योंकि कल फार्मूला लिखवाया था तो आज सवाल करने पड़ेंगे, सवाल करने पड़ेंगे। ये समबाहु है कह रहा है, समबाहु का मतलब सभी भुजाएं बराबर हैं, चार सेंटीमीटर है। हाँ बताइए, ये सभी फोर फोर सेंटीमीटर हैं। बताओ भाई साहब कितना आएगा, जरा कोशिश कर लो एक बार। चलो कितना आएगा? हम्म फोर इंटू अंडर रूट तीन। समरीन नोमनी, सॉरी नौमनी, इनका नाम है बड़ा अजीब टाइप का, मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ। ठीक है, जो भी है अच्छा है। ये तमाशा हो रहा है, इनका नाम भी अननोन है, कह रहे हैं ये क्या है सर, जानवर है, दिख नहीं रहा तुम्हें? ठीक है, आप लोग इसको कर लीजिएगा। कल मैंने फार्मूला भी लिखवाया था समबाहु त्रिभुज का, कल मैंने फार्मूला भी लिखवाया था, हम्म समबाहु त्रिभुज का लिखवाया था ना, एक छोटा सा सूत्र लिखवाया था, क्या था वो? रूट तीन अपान चार भुजा का स्क्वायर। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर रूट तीन बटा चार और भुजा का स्क्वायर, ये लिखवाया था। भुजाएं इसमें सब बराबर होती हैं तो ये इतना हो जाएगा इंटू स्क्वायर का मतलब दो बार गुणा, एक थी चार कट गया तो कितना आया फोर इंटू अंडर रूट तीन, फोर इंटू रूट तीन आंसर हो गया, बस फाइनल डन खत्म। समझ में आया सभी को? उर्वशी जी आया समझ में, महेंद्र आया समझ में, सलमान खान, सब पढ़ने लगे हैं का? ठीक है, तो आप लोग इस तरह के प्रश्न को कर ले जाएंगे। आगे ये त्रिभुज चैप्टर था, मतलब टॉपिक था, त्रिभुज हम खत्म कर देते हैं, क्वेश्चन तो करेंगे तो बहुत सारा है, त्रिभुज खत्म करते हैं। चलो अब नेक्स्ट आयत आता है, क्या आयत? कंसेप्ट ऑफ रेक्टेंगल, हेडिंग लिखिए कंसेप्ट ऑफ रेक्टेंगल। क्या आप लोगों ने आयत देखा है? हम्म आयत यानी रेक्टेंगल कौन से जानवर का नाम है, कौन कौन देखा है? हम्म देखे हो कि ना भाई?
आइए बताता हूँ। देखा है, देखने को तो बहुत कुछ देखा है, लेकिन अब मत देखो, अब सिर्फ इधर है देखो बस। चलो, ये क्या है? Rectangle. This is a rectangle means आयत। इसको लगाने से मुझे दिख नहीं रहा है, फेंक दूं तब भी नहीं सही है, क्योंकि आगे चमक रहा है, लाइट बहुत ज़्यादा है। लाइट इसलिए जिससे थोड़ा गोरे गोरे दिखे, ठीक है। देखो मैंने कहा बहुत कुछ देखा है तो लोगों को मज़ा आ रही है, मतलब गलत ही सोच लेते हो। <clears throat> रेक्टेंगल, इनकी कुछ खासियत है। जैसे देखिए हम आपके सामने हैं तो हमारी भी कुछ खासियत है, मतलब आप समझ रहे हो, आपको तो सामने अच्छा ही है, अच्छा ही है दिख रही हैं, हम बहुत अच्छे हैं, पढ़ाते हैं, सीधे साधे लग रहे हैं। हम्म, हम कितने खतरनाक हैं उसको हमारे दोस्त लोग जानते हैं जो हमारे अगल बगल हैं, उसको आप नहीं जानते हो। ये क्या है? ये हमारे प्रॉपर्टी है, गुण है, हम्म, जिसे कहते हैं अवगुण। बचपन में सुना होगा, दादी लोग बोलती थी लड़कवा फलाना बड़ा अवगुणी है। अवगुणी का मतलब, मतलब गलत प्रकार के गुण। वैसे क्या करना है, देखो पढ़ाएं क्या, वो कौन लिख रहा है अंबानी का सत्यानाश हो, मेरा नेटवर्क नहीं चल रहा है। अब भाई अंबानी का सत्यानाश होगा तो नेटवर्क तुम्हारा और खराब हो जाएगा। हाँ, तो रेक्टेंगल में क्या है, इसके प्रॉपर्टी के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। देखिए इसके कुछ गुण प्रगुण होते हैं, जैसे मैंने अपना बताया, हाँ ज्यादा तो नहीं बताया लेकिन आप समझ गए होंगे। वैसे इसके गुण क्या है, सबसे पहला गुण ये है कि इसकी सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। इसकी सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, ठीक है। दूसरा गुण क्या है, दूसरा गुण है कि इसके प्रत्येक कोण नब्बे अंश के होते हैं। इसका प्रत्येक एंगल, चार एंगल इसमें है, कितने कितने के होते हैं, नब्बे नब्बे के होते हैं, ठीक है। इसके और भी कोई गुण पर गुण है क्या भाई? हम्म हम्म इसको जो विकर्ण है ना, वो दोनों जो विकर्ण है वो आपस में लंबाई में बराबर होते हैं और बराबर बराबर समद्विभाजित भी करते हैं अगर उन्हें खींचा जाए तो। ये भी तो इसका एक पार्ट है ना। स्नेहा तिवारी, हाँ बहुत अच्छे, ठीक है, वेरी गुड। विनय, चलिए तो ये तो इनके गुण हो गए जो मैंने लिखवाया तो नहीं, लेकिन अब कुछ चीजें लिखवाऊंगा, ठीक है। इसकी परिभाषा जिनको लिखना है लिख लीजिए, जिनको इनकी परिभाषा या डेफिनेशन लिखना है वो लिख लीजिए। इसको इंग्लिश में रेक्टेंगल बोलते हैं, ई है, ई फॉर एलिफेंट, रेक्टेंगल लिखिए। वो चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं बराबर और समांतर होती हैं, वह चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं बराबर और समांतर यानी पैरेलल होती हैं, तथा जिसका प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है, तथा जिसका प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है, आयत कहलाता है, आयत कहलाता है। हो गया भाई। कौन है ये? सुल्तानपुर से है, मतलब मुझे जानता भी है का? हम्म हाँ, हैं बहुत से ऐसे लोग जिन्हें मैं नहीं जानता, वो मुझे जानते हैं। अच्छी बात है। चलिए <clears throat> ये समझ में आया, आयत कहलाता है। अब इसके कुछ फार्मूले हम लिखवाएंगे छुटके छुटके से, हाँ, जैसे पेरीमीटर और एरिया, ठीक है। तो पहला लिखिए आयत का परिमाप। पहला क्या है इसमें? परिमाप। तो इनके फार्मूले तो बाद में लिखना, पहले तो ये समझो ये पेरीमीटर है क्या। हम्म पेरीमीटर है क्या? इसे इंग्लिश में शायद पेरीमीटर ही बोलते हैं। हम्म परिमाप, चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं, याद रखना। बाकी कोई तुम्हें सूत्र याद है या नहीं याद है, ठीक है। किसी भी त्रिभुज या चतुर्भुज में आप ऐसे समझ लो कि चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। किसी बंद आकृति की चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहा जाता है। यानी अगर हमें इसका रेक्टेंगल निकालना है तो इसकी साइड जो भी दी गई होंगी सबको जोड़ लीजिए, वो क्या होगा? परिमाप हो जाएगा। क्या हो जाएगा? परिमाप। यानी हम कह सकते हैं मोटा मोटा इसका जो सूत्र होता है वो कुछ ऐसा होता है, ये लाफार लंबाई, लंबाई धन लंबाई धन चौड़ाई और धन चौड़ाई। इसका मतलब लंबाई और चौड़ाई है, कुछ और मत समझना, ठीक है। चलो ये सूत्र है। आप कहोगे ये कौन सा सूत्र है? हम्म ये कौन सा सूत्र है, कितना खतरनाक। देखिए इसमें लंबाई दो बार है, मैं फार्मूला बना के दिखा रहा हूं, रटना नहीं है। तो लंबाई लंबाई जोड़ेंगे तो टू इंटू लंबाई हो जाएगा भैया, ये जुड़ गया, और धन टू इंटू चौड़ाई हो जाएगा, हाँ, क्योंकि दो बार है। हम्म अब इसमें दो कॉमन ले लेंगे तो ये लंबाई धन चौड़ाई बचेगा। इसलिए हम कहते हैं कि जो आयत का परिमाप होता है वो टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। समझ में आया ना?
परस्पर, हाँ ठीक है, ओके, क्लियर। आगे बढ़े। अब क्या है, अब परिमाप समझ गए सभी, किसी को कोई दिक्कत नहीं? नहीं। अब अगला इसका जो सूत्र है वो है क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल। पहले तो ये समझ लीजिए व्हाट इज एरिया. एरिया क्या होता है? किसी भी बंद आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को उस आकृति का क्षेत्रफल कहते हैं। किसी भी बंद आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को उस आकृति का क्षेत्रफल कहते हैं। समझ रहे हो ना? यानी इस फिगर में जितना ये जगह घेर रखा है वही इसका एरिया है। जैसे आपने सुना होगा, जैसे आपका कमरा जहां आप लोग पढ़ रहे हैं, हाँ सब लोग जहां पढ़ रहे हैं कमरे में ही पढ़ रहे हैं ना, अपने पढ़ने वाले सोने वाले ना, कोई बाथरूम वगैरह में तो नहीं पढ़ रहा है ना? हम्म, अब कुछ लोग कहेंगे ऐसा क्या बोल रहे हो भाई, होती है कभी कभी सिचुएशन, पढ़ने वाले कहीं भी पढ़ सकते हैं। चलिए सुनिए पहले। <clears throat> नहीं नहीं, जो है हम देख नहीं रहे किसी को कहाँ है, सुनो पहले। तो जहां पर आप पढ़ रहे हैं, जहां पर आप बैठे हैं, चारों तरफ दीवार होंगी, दीवार होंगी ना, तो जो कमरे में जगह है वही क्या है, उस कमरे का क्षेत्रफल है। समझ में आया ना? वो क्या है, आपके कमरे का क्षेत्रफल है। जैसे किसी का प्लाट वगैरह लोग लेते हैं, जमीन वगैरह लेते हैं, तो क्या कहते हैं कि भाई इतना वर्ग मीटर है, इतना वर्ग स्क्वायर है, सुने हो ना? तो वो क्या होता है, उस प्लाट का क्षेत्रफल होता है। समझ में आया ना? क्या होता है, प्लाट का क्षेत्रफल होता है। तो आप समझ गए मेरी बात क्या कहना चाहता हूं? किसी भी आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को उसका क्या कहते हैं, क्षेत्रफल कहते हैं। इसका सूत्र क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई। लंबाई और चौड़ाई का गुणा करके क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। ठीक है, क्या करेंगे, लंबाई चौड़ाई का मल्टीपल करके क्षेत्रफल निकाल लेंगे, तो इसका क्षेत्रफल हो जाएगा लंबाई गुणे चौड़ाई। समझ में आया? हो गया। एक और लिख लीजिए, विकर्ण। अगर आयत का विकर्ण निकालना है, लंबाई चौड़ाई दी गई है, तो दोनों का स्क्वायर करके जोड़ के वर्गमूल निकाल देंगे बस। लिख लीजिए, लंबाई का स्क्वायर धन चौड़ाई का स्क्वायर, दोनों का वर्गमूल कर देंगे बस। क्लियर? विकर्ण मतलब डायगोनल, विकर्ण को इंग्लिश में डायगोनल बोला जाता है। ठीक है, और जो खूब बातचीत कर रहा है ना, इनको भाई हटाओ फटाफट, इनको हटाओ, ये तो दूसरा जुगाड़ लगाने आ गया। यहाँ कोई और दूसरी सेटिंग मत बनाओ भाई, चलो यहाँ निकल लो, निकल लो, निकल लो यहाँ से, चलो पको पको पको, डिस्टर्ब नहीं, सिर्फ पढ़ाई करिए, निवेदन है आप लोगों से, हाँ पढ़ाई करिए, क्योंकि उम्र जो है ना, ये अवस्था ज़्यादा हो चुकी है, पढ़ाई लिखाई की हो चुकी है, अब बच्चे नहीं आप लोग, हम्म कुछ दिन बाद बच्चे वाले होने वाले हैं, तो आप पढ़ाई कर लीजिए।
सुधर जाइए हमारे जैसे। हाँ चलिए, ये हो गया, ये आप लोग लिख लिए। अब इसी का थोड़ा सा बगल में चित्र बना लीजिए। देख रहे हैं ये क्या है, मजा आ रही ना। ये है वर्ग, जिसे बोलते हैं स्क्वायर। ये क्या है, स्क्वायर। इसका जो फार्मूला है बिल्कुल इससे मिलता जुलता एकदम सेम टू सेम है, क्योंकि परिभाषा तो वही होती है, इसमें कुछ अलग तो होता नहीं है, तो एकदम वैसे ही होता है। कैसे, देखो भैया, परिमाप मैंने कहा था कि चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप बोलते हैं, चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप बोलते हैं। क्योंकि इसकी चारों भुजाएं आपस में इक्वल होती हैं, हाँ क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। तो अगर चारों भुजा हम जोड़ेंगे, मान लो कि मैंने भुजाओं को ए मान रखा है, ए मान रखा है ना, तो चारों भुजा जोड़ेंगे तो क्या होगा परिमाप, कोई बताएगा क्या होगा? भैया चार बार ए ए ए जोड़ोगे तो फोर ए हो जाएगा। क्या कुछ मैं ज्यादा तेज तो नहीं चिल्ला रहा हूँ? फोर ए हो जाएगा ना। और ए क्या है, भुजा है, तो हम कह सकते हैं चार गुणे भुजा। क्या कह सकते हैं, चार गुणे भुजा, यानी वर्ग का परिमाप बराबर फोर इंटू साइड। समझ में आया ना? ओके, चलो अगला है इसमें क्षेत्रफल। देखिए सूत्र आपको याद एक को नहीं करना है, याद एक को नहीं करना है, याद तुम्हें उसी को करना है जिसको याद कर रहे हो, पढ़ाई वढ़ाई वाला चीज याद नहीं करना है। हम्म, एक चीज और बता दें, कभी कभी कुछ लोगों के सवाल आते हैं, अगर आप जिंदगी में किसी को भूलना चाहते हैं या कोई चीज कोई घटना भूलना चाहते हैं तो आप उसे कभी नहीं भूल सकते हैं। समझ रहे हो ना? अगर आप भूलना चाहते हैं तो कभी नहीं भूल सकते हैं। हाँ, आप एक काम कर सकते हैं, अपने आप को आप कुछ इंटरेस्टेड कार्यों में बिजी रखेंगे तो ज़रूर भूल जाएंगे, क्योंकि जो माइंड है ना वो एक साथ में एक ही तरफ सोच सकता है, एक ही तरफ लग सकता है। अगर आप सिर्फ बैठे हैं सब कुछ छोड़ के कि आज भूल जाएंगे तभी कुछ करेंगे, तो आप कभी नहीं भूल पाएंगे। आप किसी काम में बिजी हो जाइए जिसमें आप कर सकते हैं अच्छे तरीके से, फिर देखिए सब भूल जाएगा। समझ रहे हैं ना? हम्म, खुद को बिजी रखो। तो क्षेत्रफल के बारे में बात करें, मैंने कहा कि किसी भी बंद आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को उस आकृति का क्षेत्रफल कहते हैं। तो इसमें जितना ये स्पेस है यही क्या इसका एरिया है। इसमें मैंने लंबाई चौड़ाई का गुणा किया था, क्षेत्रफल आया था। इसमें भी लंबाई चौड़ाई का गुणा करेंगे तो क्या आएगा, क्षेत्रफल आएगा। लंबाई चौड़ाई का गुणा करेंगे क्या आएगा, क्षेत्रफल आएगा। तो भैया लंबाई चौड़ाई इसमें सब बराबर है, तो इसलिए हम कह सकते हैं भुजा का स्क्वायर हो जाएगा। क्यों भाई, भुजा गुणे भुजा, भुजा का स्क्वायर हो गया।
समझ में आया ना? ये कोनो गधा बोला दारू पीने से भूल जाता है। अबे भाई सुधर जाओ, संभल जाओ। हाँ हाँ, कुछ लोग करते हैं ऐसे, पक्के आशिक होते हैं जो खतरनाक धोखा खाते हैं तो दारू शराब पीने लगते हैं। लेकिन आप ये सोचो कि अगर कोई आपका होता तो पहली बात तो वो जाता ही नहीं, हम्म, या फिर आपको धोखा देता ही नहीं। और दूसरी बात, अगर वो आपका था ही नहीं तो फिर गम किस बात का? समझ रहे हो कि नहीं? तो किसी से उम्मीदें कम करो, उम्मीदें हमेशा दुख देती हैं। उम्मीदें खुद से करो, दूसरे से नहीं। और तुम चाहो कि अगला जब हम बोलेंगे तभी खाना खाएगा, जब बोलेंगे तभी बाथरूम जाएगा, जब बोलेंगे तभी नहाएगा, तो वो कहाँ इतना कर पाएगा, मतलब वगैरह वगैरह। समझ रहे हो ना ये चीज़? भाई बिना यादव को थोड़ा देर के लिए आप रोक दीजिए, क्योंकि बिना यादव काफ़ी परेशान कर दिए हैं। उर्वशी जी बोल रही हैं कि बहुत एक्सपीरियंस है। भाई देखो, मतलब क्या ज़माना आ गया है, क्या ज़माना आ गया। मतलब अगर आप किसी की स्टोरी या कुछ चीज़ें बताइए तो लोग उसमें अनुभव खोजने लगते हैं। हम्म, सही बात है, चलो कुछ भी मान लो। तो ये क्षेत्रफल का हो गया। इसमें एक और क्या था भाई, और तो कुछ नहीं था, जाने दो, हटाओ। अब चलिए आगे क्या करना है, <clears throat> इसको आप लिख लीजिए, जिनको लिखना है मैं मिटा रहा हूं। ये सब कितना मजा ले रहे हैं भाई। हाँ, एक विनय नाम का आ गया इसमें खेला बन के, कोनो कह रहा है मार विनैया का, मार मार, कोनो कह रहा है गाली दे गाली दे। भाई ऐसा ना करो, पढ़ लिख लो आप लोग। हम्म, ऑफलाइन में अगर रहते तो क्या होता, ऑफलाइन में इसीलिए मैंने ऑफलाइन बंद कर दिया, इसी लफड़ा की वजह से। रोज लड़की लड़का का लफड़ा ही होता रहता है, तो क्या करें। <clears throat> मास्टर पढ़ाएंगे कि लड़की लड़का का लफड़ा पकड़ेंगे, शांत करेंगे। हाँ योगेन जी <clears throat> चलिए कमेंट अब कम देखेंगे, अब हम बात करते हैं कुछ और आगे। हेडिंग डालिए, आयत के आयत की विशेषताएं। <clears throat> लिखिए आयत की विशेषताएं, आयत की विशेषताएं। हेडिंग डालिए आयत की विशेषताएं। भाई कॉमेडी मौज आए हैं कि नहीं आज? हम्म, ये एक खतरनाक आदमी का नाम है जो कॉमेडी मौज में बोलता हूँ रोज रोज, आप सुनते होंगे। आए हैं तो बोलिए एक बार कि हाँ हम हैं।
हाँ, लिख रहे हैं आयत की विशेषताएं। नंबर एक, नंबर एक लिखिए, आयत का प्रत्येक कोण समकोण होता है। लिख लीजिए जिनको पढ़ना है। Properties of triangle rectangle, hmm properties of rectangle लिखिए। आयत का प्रत्येक कोण समकोण होता है। लिख भी रहे हो भाई कि मैं फालतू चिल्ला रहा हूँ, हाँ? नहीं बोलेंगे। दूसरा लिखिए, आयत के आमने सामने की भुजाएं आपस में बराबर एवं समांतर होती हैं। आयत की सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर एवं समांतर होती हैं। तीसरा लिखिए, लिख रहे हैं कि धीरे धीरे बोले, मतलब रुक रुक के। आयत के आमने सामने के शीर्षों को मिलाने वाली रेखाएं विकर्ण कहलाती हैं। आयत के आमने सामने के शीर्षों को मिलाने वाली रेखाएं विकर्ण कहलाती हैं। हे ये रेखा, ये इधर देखा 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 हो देखा हो, ये रेखाएं कौन सी? ये थोड़ा गड़बड़ बन गया है। ए सीधा हो जा रे, सीधा हो जा, सीधा हो जा, बेइज्जती ना करा भाई, चल सीधा हो गया ना। ये आमने सामने की जो इन्हीं को इन्हीं को इन्हीं को इन्हीं को क्या बोलते हैं? विकर्ण बोलते हैं। समझ गए ना। अगला, आयत के विकर्ण, चौथा नंबर लिखिए, आयत के विकर्ण बराबर होते हैं एवं एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। विकर्ण मतलब डायगोनल इंग्लिश में बोलते हैं। आयत के विकर्ण बराबर होते हैं एवं एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। देखिए, अगर आप बीटीसी वाले स्टूडेंट हैं, डीएलएड वाले, तो आपको सीरियसली पढ़ना चाहिए, क्योंकि जिंदगी के आप ऐसे पड़ाव पे चल रहे हैं ना, पढ़े लिखेंगे नहीं तो कुछ होने वाला है नहीं। ये जो थोड़ा मोड़ा इधर उधर का चक्कर कुछ दिन चलता है ना, बाद में ये चलता नहीं है। तो अगर इसे लंबे टाइम तक चलाना है तो कामयाब बनिए, बनिए, समझ रहे हैं ना, कामयाब बनिए। उसके लिए पढ़ना लिखना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। <clears throat> हो गया, तो इसको आपने लिख लिया पूरा सब। अब हम इस पर कुछ क्वेश्चन भी करेंगे। क्या करेंगे? कुछ क्वेश्चन भी करेंगे। उसके पहले बीच में आपको एक बात बता दें, आप लोग कोई भी सेमेस्टर, प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ semester complete course PVR study application download करके जल्दी से जल्दी ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि PVR study ऐप में पूरा फुल कोर्स दिया गया है। हाँ, आप जाके वहाँ पे देख लीजिए।
रंजना सिंह बोल रही कि पढ़ लो, मौका है, बाकी सब धोखा है। अब हम कुछ बोलते हैं तो ये लोग बोलते हैं कि एक्सपीरियंस है। अब अगर ये लोग कुछ बोलें तो इसका मतलब इन लोग को भी एक्सपीरियंस। हम्म, चलिए फिलहाल जो भी है बातें होती रहेंगी। बातें भी ज़रूरी हैं क्योंकि अगर बातें नहीं होंगी तो फिर नींद आती है, और नींद आता है तो क्या होता है आपको पता ही है। ये एक्स मीटर है, ये बारह मीटर है, ठीक है। अब सुनो, अगर इनके नाम हम ऐसे रख दें ए बी, इधर है कि इधर है, इधर है लिख दो ए बी सी डी, ठीक है। ये बताइए कि अगर इसमें बी सी बारह सेंटीमीटर है, मीटर में है, बी सी बारह मीटर है, तो ए डी कितना होगा? ए डी कितनी होगी? अरे बोलो बक्को, कुछ तो बक्को भाई। अगर सी डी एक्स मीटर है तो ए बी कितना होगी? भाई सिंपल सी बात है, बराबर बराबर है, शुरू में यही तो चिल्लाया हूं, सब कोई जानता है। हमें इसका क्या करना है? हमें इसका पहले तो क्षेत्रफल निकालना है। क्या निकालना भाई साहब? क्षेत्रफल निकालना, एरिया। लेकिन इसमें कुछ दिया भी है, क्या दिया है? इसका क्षेत्रफल दिया है 240 वर्ग मीटर, तो इसकी लंबाई बताओ कितना आएगी? क्या आप लोग कर लेंगे? हम्म, लंबाई बताओ कितना आएगा, कैसे निकालेंगे? भाई सिंपल सी बात है, हमने पढ़ा है कि आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है, क्या होता है? आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। क्यों भैया, यही तो होता है, कुछ और होता है? यही होता है ना। और चूंकि इसमें क्षेत्रफल दिया है तो क्षेत्रफल हम 240 रख देंगे, तो ये हो जाएगा 240 बराबर लंबाई यानी एक्स, चौड़ाई यानी 12, तो ये 240 बटा बारह बराबर एक्स, 12 से काट दो यानी 20 बराबर एक्स। कहने का मतलब 20 मीटर। कितना आ गया? 20 मीटर। सबसे पहला जवाब कौन दिया है भाई? हम्म, इतने खतरनाक लोग हैं जिनका नाम है उर्वशी वर्मा। उर्वशी वर्मा का सबसे पहला जवाब था, गौतम पटेल का दूसरे नंबर पर था, और हम्म, तीसरे पर कौन था? प्रियंका सिंह। बहुत अच्छे, ठीक है। चलिए कोशिश करते रहिए, कोशिश करते रहिए, कोशिश करते रहिए। अच्छा एक बात और बताओ, ए भाई रुक जाए एक मिनट, एक मिनट। अगर ये क्षेत्रफल आपको कुछ और दिया होता तब का होता? हम्म, अगर ये क्षेत्रफल 720 वर्ग मीटर होता तब कितना आता, बताइए। अगर ये क्षेत्रफल 720 वर्ग मीटर होता, वर्ग मीटर लिख रहा हूं, तुम्हें दिखाई पड़े या नहीं, तब कितना आता इसकी लंबाई? विक्रांत, अफनेहा सिंह, हम्म बताइए। आरती चौधरी, बोलिए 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 बोलिए। सबसे पहला और सही जवाब जो दिया है उनका नाम है उर्वशी वर्मा। अब कुछ लोग बोलेंगे हाँ इन्हीं का नाम का है बोलते हो बार बार, कुछ बात है का? बात इतनी सी है कि इनका जवाब सबसे पहले में दिख रहा है, बस और कोई बात नहीं। ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, कोशिश कर रहे हैं बहुत से बच्चे, तो कोशिश कर लीजिए। देखो इसको मैंने लिखा का है, मैंने खुद दिमाग में मल्टीपल किया कि भाई 12 का गुणा कर लो, 60 में गुणा करेंगे तो 720 आ जाएगा। मैंने 60 में मल्टीपल किया था, हमें तो पता 60 आएगा, कितना आएगा, 60 आएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो इस तरह के क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे। ये है आयत, हम्म ये क्या है, आयत है। इसमें ज़्यादा कुछ लंबा चौड़ा तो करना है नहीं, छोटे छोटे क्वेश्चन है, छोटे छोटे टॉपिक हैं। इस तरह का सब कर लेंगे ना आप लोग अब। हम्म बड़े बड़े क्वेश्चन इसमें हम करवा भी नहीं सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन लिखेंगे तो टाइम लगेगा। बड़े क्वेश्चन हम एक दिन में करवाएंगे, क्वेश्चन टाइपिंग करवाएंगे, उनको आपको स्क्रीन पर दिखाएंगे, फिर हल करवा देंगे। ठीक है। हम्म एक और बताइए, एक आयत का विकर्ण ज्ञात कीजिए जिसकी संलग्न भुजाएं 12 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर हैं। बताइए, एक आयत का विकर्ण ज्ञात कीजिए जिसकी संलग्न भुजाएं ये 12 मीटर मान लो और ये 5 मीटर है। इसका ये निकालना है, ए सी और बी डी, ये दोनों निकालना है। चलो बताओ कितने लोग कर लेंगे। प्रियंका सिंह जी बहुत बहुत धन्यवाद एंड बहुत बहुत वेलकम. लेकिन चैनल सब्सक्राइब करके रखिए जिससे कल भी आप पढ़ पाएँ। ये क्लास रेगुलर सप्ताह में 3 दिन होती है PVR study इलाहाबाद चैनल पर, सोमवार, मंगलवार और बुधवार को। सोमवार, मंगलवार और बुधवार को रात 10 बजे से डीएलएड का फ़र्स्ट सेमेस्टर होता है। बाकी अगले 3 दिन आप इसे रिवीजन भी कर सकते हो। ठीक है, 13 सेंटीमीटर आ रहा किसी का, ट्राई कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, सही बात है, 13 सेंटीमीटर आएगा।
क्योंकि मैंने अभी अभी आपको विकर्ण का सूत्र बताया था कि भैया बाबू राजा विकर्ण बराबर यानी डायगोनल इक्वल ये लेंथ का स्क्वायर प्लस ब्रॉड, इंग्लिश में क्या बोलते हैं ऐसे कुछ ना, स्क्वायर वर्गमूल के अंदर। लंबाई 12 दी गई है, इसका स्क्वायर कर दो, चौड़ाई 5 दी गई है, इसका स्क्वायर कर दो भैया, वर्गमूल निकाल दो, ये 144 प्लस ये 25, ये कितना हो गया 169 हो गया, इसका वर्गमूल करोगे तो 13 आएगा, यानी 13 मीटर, 13 मीटर। समझ में आया ना? आया समझ में? इस तरह के आप लोग विकर्ण वाला भी कर ले जाएंगे। जितने बड़े बड़े क्वेश्चन है मैं एक भी नहीं करवा रहा हूं, क्योंकि बड़े बड़े क्वेश्चन लिखने पड़ेंगे, लिखेंगे तो टाइम बीत जाएगा। उनको हम एक दिन में सब करवाएंगे। थोड़ा दिल थाम के आना, खाना पीना खा के, सतुआ पिसान लेके, जिससे कि बड़े बड़े क्वेश्चन के लिए थोड़ा सा हिम्मत आ सके। हाँ, मतलब इतना बड़ा क्वेश्चन भी नहीं है डीएलएड में कि हाँ पसीना पसीना हो जाए, ऐसा नहीं है। छोटे छोटे छोटा सा क्वेश्चन है, पहले बताइए फिर हम आगे बाद में बढ़ेंगे। अगर ये तीन सेंटीमीटर है, ये पाँच सेंटीमीटर है, तो ये बताइए इसका क्षेत्रफल कितना होगा? जल्दी सभी जवाब दीजिए। आ, इसका एरिया कितना होगा जो फिगर दिया गया है, फट से बोलिए। रात दस बजे से यूपी डीएलएड की बिल्कुल फ्री लाइव क्लास शुरू हो चुकी है। ये मैं बोल के लिख रहा था, इसमें कोई बताया आंसर? मैं देख रहा हूं, मैंने एक सवाल किया आप लोगों से। आ, सबसे पहला जवाब कृष्णा सिंह का आया है और फराना अंसारी, आ, सरवन, आ, पीहू, पीहू राजवंशी, आपकी पीहू, मतलब इनका नाम है इस तरह से, बाकी और कुछ मत समझना। चलिए ठीक है, आप लोगों ने कोशिश किया, अच्छी बात है, बहुत अच्छा है कि आप लोग कोशिश कर रहे हैं, काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन आप लोग इस क्लास को लाइक भी करें, अभी स्टार्टिंग है, और दोस्तों में शेयर कर दीजिए, ये आपसे अनुरोध है, हमारा निवेदन है, इसे स्वीकार करिए और शेयर कर दीजिए, ठीक है। <coughs> तो इसका मैंने एरिया पूछा है, एरिया इसका सही सही होगा पंद्रह सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये स्क्वायर लगाना नहीं भूलना, ठीक है। साथियों अगर मैं इसमें परिमाप पूछ लूं, जिसे इंग्लिश में पेरीमीटर बोलते हैं, पेरीमीटर, तो आप बताइए इसका पेरीमीटर कितना आएगा? आ, नेहा कुमारी जी बताइए कितना आएगा, जरा कोशिश करिए एक बार, कोशिश कर लो भैया, कितना आएगा? हम्म चलो बताओ इसका पेरीमीटर कितना आएगा। हम अपने टॉपिक पे आगे तो बढ़ेंगे, लेकिन पहले ये सब जरूरी है।
प्लेलिस्ट में सब है हरेंद्र जी, सब है, सब है, सब सब है। चलो कितना आएगा, दिख तो रहा है ना? जरा चश्मा निकालना बाबा, दिखता है। अच्छा ये तो लाइट बहुत ज़्यादा है सामने, इसलिए लगाया हूँ। ठीक है, इसका पेरीमीटर देखो, सिंपल सी बात है। मैंने कहा था कि भैया हो किसी भी बंद आकृति का अगर परिमाप निकालना है, उसके चारों भुजाओं को जोड़ लेते हैं, उसी को परिमाप बोलते हैं। तो चारों को जोड़ लो ना, तीन तीन छः और ये पाँच पाँच दस, सोलह आएगा। कितना आएगा? सिक्सटीन आएगा ना, वन सिक्स सिक्सटीन, सोलह। लेकिन याद रहे इसमें सेंटीमीटर का स्क्वायर नहीं लगाओगे, नहीं तो गलत हो जाएगा। इसमें सिर्फ सेंटीमीटर लगाओगे, ठीक है, सिर्फ सेंटीमीटर लगाओगे, स्क्वायर नहीं लगाओगे। ओके, चलिए तो इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया था, आगे बढ़ाते हैं। आज का टॉपिक है वर्ग, जिसे इंग्लिश में स्क्वायर बोलते हैं। स्क्वायर, स्क्वायर के बारे में आप लोग क्या-क्या जानते हैं? हम्म, देखिए ये जो क्लास आपकी चल रही डीएलएड की, इसमें चैप्टर इलेवन चल रहा है और चैप्टर इलेवन में आप पढ़ रहे हैं त्रिभुज, आयत, वर्ग तथा वृत्त की अवधारणा। तो एक एक के बारे में डीपली पढ़ रहे हैं। साथियों, वर्ग किसे कहते हैं, इनकी पहचान क्या है? हम्म, एक ऐसी बंद आकृति जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं, फोर साइड क्या होती हैं, आपस में इक्वल होती हैं, समान लंबाई की होती हैं। इनके प्रत्येक कोण नब्बे अंश के होते हैं और इनके विकर्ण आपस में इक्वल होते हैं। हम बात किसकी कर रहे हैं, कुछ लिख नहीं रहा ना पीछे, दिख लीजिए भैया, ये बना लीजिए। हम इनकी बात कर रहे हैं, इनकी चारों साइड आपस में इक्वल होती हैं, चारों साइड इक्वल होती हैं, <clears throat> ठीक है। इनके विकर्ण भी आपस में बराबर होते हैं, चारों कोण भी बराबर होते हैं। बस यही परिभाषा है। एक ऐसी बंद आकृति जिसकी चारों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं वो वर्ग कहलाता है, स्क्वायर कहलाता है, इतना ही बहुत है, ठीक है। अब बात करते हैं, इसका एक मुख्य और भी भाग है। सबसे पहले क्षेत्रफल मीन्स एरिया और एक परिमाप, इन दोनों के बारे में हम बात करेंगे क्योंकि ये फार्मूले आपके लिए आगे लाइफ में काम आते हैं। पेरीमीटर इंग्लिश में ऐसे गोंच पोंच के लिखते हैं जिससे लोगों को स्पेलिंग ना पता चले सही लिखा है गलत। हम्म हम्म साथियों, मैंने पहले बताया था कि कोई भी चीज मैथमेटिक्स में रट के नहीं चलता है, मुझे तो नहीं आया कभी रट के, समझना पड़ता है। क्षेत्रफल के बारे में मैंने पहले ही बताया था कि किसी भी बंद आकृति का क्षेत्रफल उस आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को कहा जाता है, और इसको प्राप्त करने के लिए दी गई आकृति की लंबाई पकड़ते हैं एक, एक चौड़ाई, दोनों का गुणा कर देते हैं, वही उत्तर आ जाता है। जैसे आयत में था, लंबाई चौड़ाई का गुणा करते थे तो आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई बनता था, वैसे इसमें भी होगा। बड़ा खतरनाक गाना बज रहा है भाई बगल में, कोई कह ना सकेगा, जाने दो। चलो इधर देखो, ये लंबाई चौड़ाई होता है ना, लेकिन आयत में भुजाएं अलग अलग होती हैं, लंबाई और चौड़ाई अलग अलग होती हैं। वर्ग में क्या है, ओ सॉरी, हाँ वर्ग में इसमें आपस में बराबर होती भुजाएं, इक्वल होती हैं। अगर हम भुजाओं को ए ए मान लें तो क्या होगा, भुजाओं को अगर हम ए ए मान लें तो ये फाइनल में ए का स्क्वायर हो जाएंगी, क्योंकि लंबाई चौड़ाई दोनों बराबर हैं। तो मोटा मोटा हम एक शब्द में कह सकते हैं कि जो वर्ग का क्षेत्रफल होता है वो भुजा का स्क्वायर होता है। ठीक है, क्या होता है, वर्ग का क्षेत्रफल भुजा का स्क्वायर होता है। बस यही आंसर है। समझ रहे हैं ना, याद नहीं करना है, समझना है। कोई भी इस तरह से करोगे सब में ऐसे होगा, आयत और वर्ग में। याद रखो, क्षेत्रफल निकालने के लिए लंबाई चौड़ाई का गुणा करते हैं, क्योंकि वर्ग में सारी भुजाएं बराबर होती है आपस में, इसलिए वर्ग का स्क्वायर बन जाता है। ये होता नहीं है, बन जाता है। समझ रहे हो ना। कुछ कुछ इंसान सीधे साधे रहते हैं, बड़े खतरनाक बन जाते हैं, क्योंकि परिस्थितियां और लोग उन्हें वैसा बनाने के लिए मजबूर कर देते हैं। समझ रहे हो ना। एक बहुत ही भोला भाला सज्जन स्टूडेंट है, प्रयागराज या दिल्ली मुखर्जी नगर में रह के पढ़ाई कर रहा है, हाँ, लेकिन पुलिस वाले आते हैं शाम को, रोज उसको चार लाठी मारते हैं, तो अगले दिन क्या करेगा वो, आरती थोड़ी उतारने के लिए बैठा रहेगा, वो भी कुछ करेगा ना। तो इस देश में कुछ लोग ऐसे भी खराब हो जाते हैं, वो होते नहीं। आगे बढ़ें, ये आप समझ गए। अब बात करते हैं परिमाप की, पेरीमीटर की बात करते हैं। पेरीमीटर, इसका परिभाषा मैंने आपको बताया था, डेफिनेशन क्या बताया था कि किसी भी बंद आकृति के चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। क्या कहते हैं? चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। तो इसमें चारों भुजाओं को आपको जोड़ना है और वो क्या बन जाएगा? परिमाप बन जाएगा, यानी पेरीमीटर बन जाएगा। चारों भुजाओं को जोड़ लेना है, ठीक है। अगर हम परिमाप की बात करें तो चारों भुजा को जोड़ो भैया, तो कितना होगा? ये फोर ए होगा, यानी चार गुणे भुजा। हम कह सकते हैं कि वर्ग का परिमाप बराबर चार गुणे भुजा, चार गुणे भुजा, समझ रहे हैं ना? हो गया। ये जो मैं अभी एक सिचुएशन वाली बात बताया, लोग उस तरह से बन जाते हैं। एक गोरखपुर के आ, बहुत बड़े डॉन की बात है ये, आज के कम से कम सैकड़ों साल पहले मैंने बीबीसी पर स्टोरी देखा था। वो बहुत सीधा साधा सज्जन लड़का था, लेकिन कुछ लोगों ने उसकी सिस्टर को छेड़ा और उसने क्या किया, उसका बदला लेने के लिए उसकी मर्डर कर दिया जिसने छेड़ा था। और फिर क्या हुआ, वो पूरे देश का सबसे बड़ा मतलब खतरनाक खूंखार डाकू बन गया। समझ रहे हो ना? पहले बहुत सीधा साधा पढ़ाई करता था। तो ऐसे होता है कभी कभी, ऐसा देश और सिस्टम में गलत नीतियां और गलत शासन प्रशासन के कारण भी हो जाता है, है ना? समझ रहे हो ना? दाऊद की बात नहीं कर रहे हैं, आप लोग इंटरनेट पे सर्च कर लेना, अभी मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, आ, प्रकाश पांडे ऐसे कुछ नाम था, अजीब टाइप का, मतलब नाम सीधा साधा ही था, इंसान अजीब टाइप का हो गया था बस। तो ये आप लोग समझ गए, सूत्र समझ गए ना, चार गुणे भुजा। माया गौड़, ये क्लास लाइव नहीं रहती है, लाइव रहेगी कि क्या तुमको पकड़ के जगाएगा कि भैया चलो पढ़ो, हाँ बताओ क्या करेगा लाइव रहेगी तो। इसमें और क्या पढ़ना है ध्यान दीजिए। ये तो हो गया परिमाप और क्षेत्रफल, परिभाषा आप लोग जान ही गए। अब कुछ क्वेश्चन पहले कर लीजिए, फिर आगे टॉपिक पे बात करते हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चन कर लीजिए, फिर आगे टॉपिक पे बात करते हैं। अगर इस वर्ग की भुजा, इस वर्ग की भुजा पांच सेंटीमीटर है, तो आप लोग फट से जल्दी से बताइए। अब चारों तरफ तो लिखना जरूरी है नहीं, हम्म आ, इसका क्षेत्रफल कितना आएगा? क्षेत्रफल कितना आएगा? जल्दी बोलिए फट से। चलो भाई चलो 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 जल्दी जल्दी चले रहो चले रहो चले रहो। एक और बना देता हूँ, ये छोटका सा, ज़्यादा स्याही ना लगे इसलिए ज़्यादा बड़ा नहीं बनाऊंगा। हकीकत तो है मुझे ज़्यादा अच्छा बनाना नहीं आता है। बारह सेंटीमीटर। सबसे पहला अगर कोई जवाब दिया है तो वो है रेखा। रेखा के पहले प्रीति कृष्ण ने भी बताया था, कृष्णा सिंह, रचना, माया, शिल्पी, फिजा खान, मानसी, प्रियंका। बहुत अच्छे बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो भैया इसका जो क्षेत्रफल है वो क्या होगा? लंबाई गुणे चौड़ाई, लंबाई और चौड़ाई बराबर है, यानी वर्ग का स्क्वायर। मैं कहाँ जा रहा है खोपड़ी, वर्ग का स्क्वायर नहीं भुजा का स्क्वायर। तो भुजा क्या है? पांच है, पच्चीस आएगा। लेकिन एक चीज ये भी समझ लो, जो लोग सिर्फ ट्वेंटी फाइव लिख रहे हैं उनका गलत है, गलत है, गलत है, गलत है। इसका आंसर जो सिर्फ ट्वेंटी फाइव लिख रहा है उसका गलत है। ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर का स्क्वायर नहीं लिखोगे तो गलत है, तब गलत है। समझ रहे हो ना? जैसे मैंने एग्जाम्पल बताया था ना, भाई कहीं जा रहे हो, हम्म, शादी ब्याह में गए हो, मुंह में गोबर लगाए, वैसे जैसे सो के उठे वैसे चले गए, कीचड़ पिचड़ लगाए, तो अंदर वहाँ हलने नहीं देंगे तुमको, कहेंगे भगाओ पागल है पागल है। समझ रहे हो? तो थोड़ा सा सिस्टम से करना पड़ता है। वर्ड को तोड़ कर समझाएं, यूपीएससी, अच्छा ठीक है, ओके। तो ये हो गया, आप लोग समझ गए। अगर इसमें हम लोग को परिमाप निकालना है तो कितना आएगा? परिमाप निकालना है तो कितना आएगा? आ जाएगा, वो भी सिंपल सी बात है। परिमाप यानी पेरीमीटर, इसको मैंने बताया था कि चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप बोलते हैं। चारों भुजाओं को जोड़ लीजिए, या फिर एक फार्मूला मैंने बताया था, अभी अभी बना था, चार गुणे भुजा बना था ना। ये देखा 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 देखा, इनका हम का बताई, हम्म जैसे वो बचपन में कहानी सुने हो, तोता उड़ मैना उड़, बीच में कह दिए गाय उड़ बिल्ली उड़, तो सब उड़ा देते हैं, उनके थप्पड़े थप्पड़ पड़ता, याद है कि नहीं? वैसे ये है, इनको अभी बताया कि सेंटीमीटर का स्क्वायर लगेगा तो इसमें भी स्क्वायर लगा रहे हैं। धन्य हो प्रभु, कहाँ हो, ले जाओ इनको जल्दी, मतलब पढ़ाओ ले जाके, और गलत मत समझना। चार गुणे भुजा, भुजा पांच है, बराबर बीस सेंटीमीटर। यहाँ स्क्वायर नहीं लगाना, यहाँ स्क्वायर नहीं लगाना है। देखो पहले मतलब समझ लो, अब ये तो हो गई मजाक की बात।
देखिए वहां पे स्क्वायर क्यों लगता है क्षेत्रफल में, इसमें क्यों नहीं लगता है, समझ लीजिए, पहले समझ लीजिए। नहीं नहीं, ये बड़ी बात है, अगर आप परीक्षा में इसमें स्क्वायर लगा दोगे तो टीचर इसका उत्तर गलत काट सकता है, और अगर क्षेत्रफल में स्क्वायर नहीं लगाओगे तब भी गलत काट सकता है। तो कहोगे यार गुरुजी तो हमारे बताए रहे कि स्क्वायर लगावे का है, हम लगा दें तबो गलत आए, ना लगाएं तबो गलत आए, का मतलब गुरु गड़बड़ है। तो ऐसी बात नहीं है, आप सीख नहीं रहे हो। देखिए क्षेत्रफल में क्या होता है साथियों, भुजा का स्क्वायर जैसे होता है ना, ये भुजा का स्क्वायर मतलब भुजा गुणे भुजा, यानी साइड इंटू साइड। तो ये पाँच सेंटीमीटर गुणा पाँच सेंटीमीटर ये गुणा होता है ना, हाँ। तो हमने आपको बेसिक पढ़ाया था कि गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं वेरिएबल्स में, होता है ना, जब अलजेब्रिक एक्सप्रेशन पढ़ाया था बीजगणितीय व्यंजक, तो इसमें यह सेंटीमीटर का सेंटीमीटर में भी गुणा होता साथ साथ में, हाँ, तो ये 25 सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाता है, इसलिए स्क्वायर हो जाता है, समझ रहे हो ना। यहां क्या होता है भाई साहब, ये चार तो वैसे अकेला है, इसके आगे पीछे कोई नहीं है, सेंटीमीटर उटर नहीं है इसमें, ये सूत्र का हिस्सा है, समझ रहे हो ना। ये क्या है, सूत्र का हिस्सा है, इसमें सेंटीमीटर नहीं है। तो ये भुजा जो है यही सेंटीमीटर में अकेले है, तो इसलिए क्या करेंगे, चार पंचे बीस हो जाएगा, लेकिन सेंटीमीटर ही रहेगा, स्क्वायर नहीं लगेगा, क्योंकि इसके साथ सेंटीमीटर नहीं लगा है, सिर्फ इसी में सेंटीमीटर है बस। ये चीज आपको समझ के चलना है, ऐसा नहीं कि ऐसे जो कोई बोल दिया वही सही है, ठीक है। रुचि समझ में आ रहा है, विमलेश, प्रभा, दीपक, चलिए ठीक है, अच्छी बात है। यहाँ सभी तक सब सिंगल है, सिंगल थे। हाँ तो बताइए, जल्दी जल्दी से बताते चलिए, आया समझ में सभी को? अब इसको बता दीजिए फिर लगे हाथ बगल वाला, ये कितना आएगा, इसका क्षेत्रफल कितना आएगा पहले तो ये बताओ। ये क्या है जो लिए हैं, दिख रहा है? मत देखो तभी अच्छा है। चलो इसका आएगा वन फोर फोर। आ, सबसे पहले रेखा ने जवाब दिया है और वो भी गलत जवाब दिया है, बहुत अच्छे। आ, सबसे पहले उसके ऊपर भी कुछ लोगों ने बताया था, आ, एक मिनट, हाँ मानसी ने बताया था और सही बताया था, बहुत अच्छे। आ, सुप्रिया, क्या कहें इनको, इनका भी गलत है।
प्रियंका का भी गलत है। देखिए कुछ लोग का गलत है नहीं, वो गलत बना रहे हैं उसे। एक्चुअल में आंसर तो सही है, हाँ आंसर तो सही है। जैसे मैंने एग्जांपल बताया ना कि अगर आपको किसी की पार्टी में जाना है और आप जैसे सोए के उठे हो सुबह ग्यारह बजे वैसे चले गए, हाँ तो गार्ड तुमको अगर गेस्ट हाउस है अच्छा खासा बढ़िया जगह तो हलने नहीं देगा, कहेगा ये पागल है, भगाओ इसको भगाओ। जब तक खूब बढ़िया से उस सिचुएशन के आधार पर बन के नहीं जाओगे ना। तो वैसे इसमें कहा है, उत्तर तो वही आएगा लेकिन उसे सिस्टम से बना के लिखना है। जैसे अगर तुम वैसे चले जाओगे जैसे सो के उठे हो तब वो तुम वही रहोगे, और थोड़ा नहा धुल लोगे अच्छे हो जाओगे तब वही रहोगे, बदलोगे तो है नहीं, हाँ ना तुम्हारी आदत बदलेगी ना सहूर बदलेगा, रहोगे वही, लेकिन थोड़ा सा दिखावटी में बदल जाएगा ना, समझ रहे हो ना। तो वैसे इसका आंसर में भी करना है, आंसर वही रहेगा, लिखना वही है, लेकिन थोड़ा सा उसको सुंदर सा लिखना है, अच्छे तरीके से लिखना है, बस तरीका बदल देना है। जैसे इसका क्या होगा, क्षेत्रफल निकालने के लिए वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा का स्क्वायर होता है। तो भुजा कितनी है, ट्वेल्व है, ट्वेल्व का स्क्वायर होगा वन फोर्टी फोर होगा, ये तो सही है, इतना भी सही है। लेकिन अभी मैं इतना चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था, तुम लोग समझे नहीं भैया, ये सेंटीमीटर का स्क्वायर होगा, क्यों होगा? अगर ये नहीं पता है तो रात के नौ से दस में बेसिक पढ़ाता हूँ, रात के नौ से दस में जीरो लेवल पढ़ाता हूँ, उसको पढ़ लीजिए, ठीक है। गलत है मतलब, ठीक है चलो अब इसका परिमाप बताइए। उसके पहले आप सभी जितने भी कैंडिडेट जुड़े हैं इस क्लास को तुरंत लाइक करिए, क्लास को तुरंत लाइक करिए, देर मत करिए भैया। देखो आपकी भी कुछ जिम्मेदारी है ना, हम्म करिए जल्दी करिए। एक दिन कोनो कह रहा था कि आप भैया भैया क्या बोलते हैं, यहाँ पे कुछ बहनें भी रहती हैं, कुछ और भी लोग रहते हैं, तो मैं सबको बोल रहा हूँ भाइयों बहनों, हाँ और भैया भाभियों, अंकल आंटियों, दादा दादियों, जो भी हैं सभी तुरंत लाइक करिए, ठीक है। चलिए <clears throat> हो गया ना, आगे बढ़े भाई। मैं लाइक करने को बोल रहा हूँ, हाँ हाँ करने को नहीं बोल रहा हूँ। चलो जल्दी से क्लास को लाइक करने को बोल रहा हूँ, मुझको नहीं, क्लास को नहीं। मित्रों तो नहीं बोलेंगे, आ, मित्रों तो वो बोलते हैं कौन, आप समझ गए होंगे, वोट मांगने वाले ना। <clears throat> <coughs> देखिए नीचे नंबर चल रहा है, जो लोग काफ़ी परेशान हैरान हैं, जैसे हरेन सिंह हो गए, मोहित हो गए, आ, सोनी जी हो गई, उस पर आप दिन में इंक्वायरी करिएगा, ठीक है, नंबर पे इंक्वायरी करिएगा। चलिए तो साथियों परिमाप बराबर क्या होता है, चार गुणे भुजा होती है, आयत का परिमाप बराबर होता है चार गुणे भुजा। तो साथियों चार और भुजा, भुजा कितना ट्वेल्व है, इक्वल फोर्टी एट सेंटीमीटर, ये आंसर होगा। जल्दी से इसको खत्म करते हैं, बहुत मज़ेदार बात हो गई है, मजा वाली बात नहीं होगी, सिर्फ पढ़ाई होगी। आ, <coughs> एक खतरनाक क्वेश्चन है, यह आप लोग बता दीजिए तो हम जाने। चलिए बताइए, एक वर्ग है यानी स्क्वायर है, two into two x plus four y metre है इसका जो ये भुजा है, two into two x plus four y इसकी भुजा है। ये थोड़ा अलग है भाई, बताओ कैसे कितना आएगा। इसमें से कितने लोग हैं तुरंत हाथ उठा के बताएंगे हाँ हम कर लेंगे कर लेंगे कर लेंगे। अरे कर पाओ या ना कर पाओ बोल दो बस। चलो थोड़ा दिल में तसल्ली मिल जाएगी जेरा कि हाँ भाई इतना लोग कर लिए हैं, बाकी हम बताएंगे। <coughs> देखिए सीन आ, सीधा सा है, सिंपल सा है। इसमें जो इसकी भुजा दी गई है वो नहीं समझ में आ रही कि इंसान है, एक जानवर है, एक शैतान है, का है ये ना। कर लेंगे, चलिए झूठा ही सही, हाँ पल भर के लिए कम से कम बताया तो, वो नहीं बोलने वाला हूं मैं, नहीं आ रहा ठीक है, झूठ ही बता दिया, अच्छा है। तो क्षेत्रफल बराबर क्या होता है साथियों, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा का स्क्वायर, भुजा का स्क्वायर होता है ना, तो जो भुजा दी गई है इसका स्क्वायर कर लीजिए, सिंपल सा है, लेकिन बहुत बड़ा हो जाएगा यार, ये बड़ा हो जाएगा ना, ये इतना इसका परिमाप दिया गया था एक्चुअली। भुजा इसकी छोटी सी थी, मैं वही लिखूंगा, इतना बड़ा नहीं लिखूंगा, नहीं बहुत बड़ा हो जाएगा, नहीं तो बहुत बड़ा हो जाएगा। इसकी साइड आप इतने लिख लो, एक्स प्लस टू वाई, ये बहुत बड़ा हो जाएगा, हो तो जाएगा लेकिन फिर बहुत बड़ा हो जाएगा, इतना बड़ा कभी एग्जाम में आता नहीं। एक्स प्लस टू वाई ये क्या है, साइड है, ठीक है। तो साथियों ये भुजा की जगह पर एक्स प्लस टू वाई लिखेंगे, इसका स्क्वायर। अब ये थोड़ा स्टैंडर्ड हो गया, अगर आपने सिक्स सेवन एट में मैथ नहीं पढ़ा था ढंग से तब आपको दिक्कत हो सकती है, ठीक है।
इसका स्क्वायर करने का मतलब ये है, आ, इसमें दो तरीका हो सकता है। एक तो सूत्र लगा सकते हो आप ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाला, ए प्लस बी का होल स्क्वायर ना, तो लगा दीजिए फार्मूला, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, यानी ये हो जाएगा फोर वाई का square plus two A B, two A और बी यानी टू एक्स वाई मतलब फोर एक्स वाई स्क्वायर है, इसको थोड़ा सुंदर सा लिख लो भैया, ठीक है। समझ में आया ना? आया ना समझ में? देखो एक्चुअल में ये सूत्र होता है, जिन लोगों को नहीं पता है, मुझे भी नहीं पता है, कंफ्यूजन में ना रखिए, लिख लीजिए ये A square plus two A B plus B square. इसको ऐसे भी लिख देते हैं सिचुएशन के आधार पर, इसको हम अलट पलट सकते हैं। ये समझ में आया ना माहिरा जी, समझ में आ रहा है? अमीषा वर्मा, अनामिका, प्रांशु, मानसी, प्रियंका, फिजा, शिल्पी, मोहित, अनुराग, कुछ तो लड़का है ही नहीं, वैसे नाम बोल दे रहे हैं, ज़्यादा है कि नहीं कहेंगे लड़की का नाम बोलते हैं, लड़कन का नहीं बोलते। एक्चुअल में इस क्लास में ना नब्बे परसेंट लड़कियां ही होती हैं, लड़के क्या होते हैं, या तो उनको मैथ आती है या तो वो पढ़ना नहीं चाहते हैं, है ना, कुछ ऐसा ही है। <coughs> तो ये हो गया। हाँ, कोई कह रहा है कि जोड़ के भी निकाल सकते हैं, ना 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 ना, बिल्कुल ना, जोड़ के इसमें नहीं निकाल सकते हो ऐसे। अगर इसमें जोड़ोगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि ये फार्मूला बन रहा है एक। स्क्वायर में कहीं भी जोड़ने का मतलब होता ही नहीं है। हम्म, स्क्वायर में जोड़ के नहीं निकाल सकते हो। जैसे देखो, अगर ये फोर का स्क्वायर है, कुछ लोग कह रहे हैं जोड़ के निकाल सकते हैं, फोर का स्क्वायर है ना, तो भैया हो चाचा हो, अगर एक फोर में फोर जोड़बा ना तो आठ आए, जबकि ये गलत है। आप स्क्वायर को जोड़ नहीं सकते हो, आप इसको ऐसे कर सकते हो, ऐसे, समझ रहे हो ना, ऐसे लिख लीजिए। आगे बढ़े। आ, अगर खत्म करना है तो जल्दी जल्दी पढ़ाना पड़ेगा, अगर डिटेल में समझाना है तो टाइम ज़्यादा लगेगा। आप लोग क्या कह रहे हो कि डिटेल में समझाऊं या जल्दी जल्दी ख़त्म करूं? अगर आप लोग कह रहे हैं कि जल्दी जल्दी ख़त्म करें तो आप लोग ए लिख के कमेंट करें। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं डिटेल में समझाऊं आराम आराम से, प्यार से, बढ़िया से, तो बी लिख के कमेंट करें। मैंने ए और बी लिखने को बोला है, कोई बी भी नहीं लिखेगा और ए ए भी नहीं लिखना। हम्म, क्या कह रहे हो भाई, ए या बी? देखो रोक रहा था फिर भी ये लोग लिख दिए ना भाई।
तो थोड़ा टाइम लगेगा। हम्म कुछ लोग कभी कभी आ जाते हैं, जल्दी जल्दी करने लगते हैं, तो जिनको जल्दी थी वो चले गए, मैंने पहले बताया था। हम्म जिनको जल्दी थी वो चले गए, तो अगर आपको भी जल्दी है तो आप भी चले जाओ, पढ़ाएंगे हम वैसे ही। <clears throat> चलिए, तो ये हो गया। आ, एक वर्ग का विकर्ण दिया है भैया, हम्म वर्ग का विकर्ण दिया है। ए भाई साहब एक मिनट, इसमें मैं एक सूत्र नहीं लिखवाया था। वर्ग के विकर्ण की लंबाई, ये फार्मूला लिख लीजिए, वर्ग के विकर्ण की लंबाई, ये सूत्र भी लिख लीजिए, लंबाई बराबर अंडर रूट दो इंटू भुजा। अगर विकर्ण निकालना है तो ये होता है इसका फार्मूला, ठीक है। विकर्ण मतलब जानते हो, डायगोनल। आप कुछ कहेंगे इंग्लिश बोल रहा भाई, इधर देखो, मैं ये बताना चाहता हूं आप लोगों को, दिख रहा है ना। विकर्ण का मतलब ये भुजा, ये ये अगर इसे हम बीसी लिखें, ये समझ रहे हो ना। अगर इनकी साइड ये फाइव फाइव सेंटीमीटर है चारों तरफ और हमें बीसी निकालना है तो कैसे निकालेंगे, दिख तो रहा है ना पूरा, समझिए। चलिए अब हम एक क्वेश्चन ही दे देते हैं। Five into under root two centimetre इसका विकर्ण दिया है, यही लिख देता हूँ, five into under root two centimetre दिया है, आपको ये निकालना है। भुजा बताओ कितना आएगा, बताइए कितना आएगा, जरा कोशिश करिए एक बार। और हाँ, बीच बीच में क्लास को लाइक करते जाइए, और एक चीज और प्रॉमिस करिए, अपने आप से वादा करिए, भले आज तक किसी का वादा ना निभाया हो लेकिन मेरा निभाइएगा। इस क्लास को जब क्लास खत्म हो जाएगी ना, तो अपने व्हाट्सएप ग्रुप में और अपने व्हाट्सएप के स्टेटस में लगा दीजिएगा, ठीक है। अक्सर मैं स्टेटस देखता हूँ लोगों का कभी-कभी, तो लोग बड़े खतरनाक खतरनाक चीज लगाए रहते हैं, समझ रहे हो। मतलब देखो तो भावनाओं में ही खो जाओ, बह जाओ। जैसे मैंने स्टार्टिंग में अभी क्लास शुरू करने के पहले बोला था ना, दिल के अरमा, और आगे सुने थे ना आप लोग, मेरी आवाज़ थोड़ी बेसुरी टाइप की, इसलिए मैं गाता नहीं हूँ। चलो तो भैया क्वेश्चन ये है कि ये वर्ग का क्या है, विकर्ण है, तो विकर्ण की लंबाई हमें दी गई है और ये फार्मूला लगा देना है। चलो भाई, भुजा का स्क्वायर भी होता है का? हमें तो लग रहा है कि भुजा का स्क्वायर होता है का?
कितना आएगा? अरे वाह, मैंने थोड़ा सा बोला, ये सब जान गए। तो ये वर्ग के विकर्ण की लंबाई दी गई है, फाइव इंटू अंडर रूट टू बराबर फार्मूला लगा दीजिए, अंडर रूट टू इंटू भुजा। हमें क्या करना है, भुजा फाइंड करना है। हम्म, क्या करना है, भुजा निकालना है ना। कर लेंगे कि नहीं यहाँ से आप लोग? ऐसे ही कुछ क्वेश्चन था, एक मिनट, कितना आएगा, पाँच आएगा कि पच्चीस आएगा? लेकिन मुझे इसमें कुछ गलत लग रहा है। अबे गलत नहीं है भाई, सब सही है। कितना आएगा, दिख नहीं रहा है, मतलब का है, इंटरनेट खत्म हो गया क्या आप लोग का? पाँच आएगा, सही है, फाइव आ रहा है। अच्छा थोड़ा थोड़ा रुक रहा है, झोल हो रहा है इसमें, थोड़ा वीडियो फंस रहा है, जाना नहीं कहीं, रुक जाना थोड़ा सा। हाँ साथियों वीडियो थोड़ा फंस रहा है। हाँ तो यहाँ से हम हल करेंगे तो ये हो जाएगा five into under root two, और ये रूट टू इधर आएगा भाग में हो जाएगा इक्वल भुजा, यानी पाँच बराबर भुजा। कहने का मतलब क्या आ गया, भुजा कितने आ गई, पाँच सेंटीमीटर। मैंने पाँच लिखा भी था तो तुम लोग वैसे भी नकल कर लिए, समझ गए ना। इस तरह से अगर मैं एक सवाल और पूछूं, भाई थोड़ा थोड़ा हैंग कर रहा है ना ये, एक मिनट देखने दो यार, मुसीबत में मुसीबत काहे को आ जा रही है, क्यों मैंने ठेका लिया सारी मुसीबतों का, का मेरे पास ही क्यों आ रही है सब। आकांक्षा, प्रीति, रेखा, राजा आलम, प्रीति यादव, कृष्णा, रुचि, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए तो इसका अगर मैं एरिया पूछूं तब भी आप लोग कर लोगे, एरिया भी निकाल लोगे ना? हम्म, अब चलेगा, अच्छा चलेगा, ठीक है। तो आप लोग कर लीजिएगा, बाकी क्वेश्चन हम अभ्यास प्रश्न में करवाएंगे, नहीं तो ये टॉपिक खत्म ही नहीं होने आएगा, बहुत सारे प्रश्न हो जाएंगे। आ, <clears throat> ठीक है, एक और बताइए, अगर इसकी साइड 2.5 सेंटीमीटर है, भुजा 2.5 सेंटीमीटर है, तो आप लोग इसका क्षेत्रफल और परिमाप बताना, ठीक है, क्षेत्रफल और परिमाप बताइएगा। अब पानी वानी पी लीजिए, पानी पी के मैं सोने को नहीं बोल रहा हूँ, और कॉपी कलम उठाइए, मैं कुछ लिखवाने चल रहा हूँ, इसी के बारे में लिखिए। <clears throat> हम्म, चलिए अब हम लिखेंगे वर्ग के गुण या फिर वर्ग की विशेषताएं, ठीक है, वर्ग की विशेषताएं। हेडिंग लिखिए, वर्ग की विशेषताएं।
नीलम यादव, रेखा, अमिषा, सुप्रिया, फराना, प्रियंका, चांदनी, माधुरी, ठीक है। चलिए तो वर्ग की विशेषताएं क्या होती हैं भैया, समझो इधर साइड में जरा ध्यान से। <clears throat> कुछ विशेषताएं इनकी हैं। नंबर एक, पहली विशेषता क्या होती है, कोई बताएगा? एनीवन कोई बताएगा? वर्ग की पहली विशेषता यह है कि वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती हैं। लिख लीजिए, वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती हैं, ये पहली विशेषता हो गई। दूसरी विशेषता लिखिए, सेकंड नंबर, वर्ग के प्रत्येक कोण नब्बे अंश के होते हैं। वर्ग के यानी कि स्क्वायर, वर्ग मीन्स स्क्वायर, स्क्वायर के एवरी एंगल 90 होते हैं, यानी राइट एंगल होते हैं, मीन्स समकोण होते हैं। चाहे तो ऐसे लिख लो कि वर्ग का प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है या फिर वर्ग का प्रत्येक कोण समकोण होता है, ठीक है। तीसरा लिखिए, वर्ग के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। वर्ग के विकर्ण यानी डायगोनल, विकर्ण मीन्स डायगोनल, ये एक दूसरे को क्या करते हैं, बिसेक्ट करते हैं ना, बिसेक्ट करते हैं, इंग्लिश में यही बोलते हैं ना। इंटरसेक्ट मतलब प्रतिच्छेदित, बिसेक्ट मतलब समद्विभाजित। क्यों भाई, इंग्लिश में थोड़ा कंफ्यूजन है, आप लोग बताना सही क्या है। हम्म, हिंदी में बोलेंगे क्या करते हैं, समद्विभाजित करते हैं, ठीक है। और इनकी कुछ विशेषताएं आप लोग लिख लीजिए अगर याद आ रहा है तो। बस इतनी सारी ही होती हैं, क्योंकि वर्ग बेचारा छोटा सा वैसे ही होता है, तो इसके बहुत सारे गुण प्रगुण नहीं होते हैं। और ये गुण प्रगुण क्या है, मैंने उस दिन बताया था ना, जो मैं लिखवाया अभी, वर्ग की विशेषताएं। विशेषताएं का मतलब ये होता है जैसे हर इंसान की कोई ना कोई विशेषता होती है, है ना। जैसे मैं अपना बताऊं तो हमारी विशेषता क्या है, मैं आपको पढ़ाता हूं, मैं मैथ पढ़ाता हूं, PVR study channel पर सारी क्लास की जिम्मेदारी हमारी ही होती है। किसी को क्लास नहीं मिल रही तो वो भी फ़ोन करके हमें गरियाता है, हाँ हम ही सुनते हैं। हाँ, बाकी हमारे लोग साथ में हैं, हेल्प करते हैं हमारी, उनके लिए धन्यवाद उनको, लेकिन सुनना हमें को पड़ता है। और आप लोगों की नज़र में हमारी विशेषता है कि हम बहुत अच्छे हैं, ये आप लोगों की नज़र में है, बाकी हम कितने अच्छे हैं वो हमें पता है, है ना। चलो, तो यही क्या होती है, विशेषता होती है।
आ, अगला, इसमें अगला फिगर पढ़ना है आपको वृत्त। क्या पढ़ना है? वृत्त यानी सर्कल। सर्कल ये ऐसे ही खतरनाक होता है, कभी गोल चीज मुझसे बनी नहीं आज तक, या ये भी देखो अच्छा नहीं बना, रोटी तक नहीं बनती ये गोली। भाई बुरा मत मानना, वैसे भी हम अच्छे हैं, वो तो बोल देते हैं मजाक में आप लोगों को, तो कोई गलत मत समझना। चलो <clears throat> ये क्या है? वृत्त। अब वर्ग के बारे में जो भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट था मैंने बता दिया, हाँ मैंने बता दिया। अब क्या होगा, अब यहाँ पर हम स्क्वायर की बात खत्म कर देंगे और सर्कल की बात स्टार्ट करेंगे, यानी वृत्त। वृत्त मतलब सर्कल, ठीक है। सर्कल क्या होता भैया, इनके बारे में पढ़ना है, डिटेल से पढ़ना है, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि आज पढ़ना है, क्योंकि आज टाइम बहुत कम बचा है। आज ही पढ़ा देंगे तो कल काहे को आओगे, कल नहीं आओगे तो फिर आगे देखेगा कौन। हाँ समझ रहे हो ना, मैं बहुत आके चिल्लाऊं, अच्छे अच्छे से पढ़ाऊं, लेकिन कोई देखेगा नहीं तो मैं पढ़ाऊंगा किसको, इसलिए मैं आज नहीं पढ़ाऊंगा। और आप लोगों को कुछ क्वेश्चन इसमें करवा देता हूं, और भी कुछ क्वेश्चन आप सुनिए और बताइए, सुनिए और बताइए। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कितने लोगों को याद है? ईमानदारी से बताना। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल लिखवाया था ना, सूत्र आना चाहिए। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बताया था ना। विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, हीरोइन फार्मूला याद है? वो हीरोइन फार्मूला क्या बोलते हैं उसे, हीरोइन बोलते हैं, हीरोइन नहीं बोलते हैं। अरे उसका मतलब अलग है, वो हीरो हीरोइन अलग है, जिसमें तीन भुजाएं असमान दी होती हैं तो लगाते हैं। पहले पेरीमीटर निकालते हैं, फिर फार्मूला लगाते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल का ना, याद है ना आपको? डीएलएड की और क्लास होती है चांदनी जी, अभी तो सिर्फ एक ही होती है। एक्चुअली हमारे पास बहुत सारी क्लासें हैं, तो हम सिर्फ मैथ ही मैथ पढ़ा पाते हैं। बाकी हमारी कोशिश है भविष्य में जल्दी ही और भी सारे सब्जेक्ट होंगे, लेकिन अभी सिर्फ मैथ ही चल रही है। एक सवाल और बताइए, 181 का जो कोण है ये किस प्रकार का कोण है? नंबर ए, क्या ये अधिक कोण है? क्या ये अधिक कोण है? नंबर बी, बी सॉरी, क्या ये बृहत कोण है? और नंबर सी, आ, क्या ये संपूर्ण कोण है? ऑप्शन तो बहुत आसान है, ए बी सी में से कोई एक ऑप्शन बताइए।
181 का जो एंगल है वो किस तरह का एंगल है? अधिक कोण है यानी ऑब्ट्यूस एंगल है या एक्यूट एंगल है? बाकी तो इंग्लिश मुझे आती ही नहीं, क्या है? इसको अधिकांश अधिक कोण ही बताएंगे, अधिकांश लोग अधिक कोण ही बताएंगे। अनुपम, कौशल्या मौर्य, अनामिका, दीपिका, प्रभा, मानसी, विनोद, सुप्रिया, अमित, रुचि, रानी सिंह, ये अधिक कोण नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। मैंने पढ़ाया है, अगर आपने नहीं पढ़ा तो जाके फाट पढ़ो, उसी पढ़ लो। हाँ चलो, ये अधिक कोण नहीं है। अच्छा, 151 ये किस प्रकार का कोण है? 151 अधिक कोण है या बृहत कोण है या ऋजु कोण है? बताइए जरा, बताइए किस तरह का है, आना चाहिए आप लोगों को। पहले कुछ क्वेश्चन बताइए, फिर लास्ट में मैं एक लाइन में पूरा कॉन्सेप्ट बता दूंगा कोण का। जिन लोगों ने कोण वाला चैप्टर नहीं पढ़ा है उनको भी आने लगेगा। बताइए 151, 151 क्या है? ऑब्ट्यूस एंगल है ना। ऑब्ट्यूस मतलब O B T U S E, यानी अधिक कोण है। अधिक कोण की परिभाषा क्या होती है भैया? बताया था ना। 91 से लेकर के 179 के बीच के जितने भी कोण हैं वो सभी अधिक कोण कहलाते हैं। कितने से? 91 से लेकर के 179 तक। और मैंने बताया था, इसमें वही एग्जाम्पल दिया था वफा बेवफा वाला ना। आप लोग कहोगे ही काहे बताते हो, क्योंकि ये आप लोगों को बहुत प्यार से दिमाग में बैठ जाता है, है ना। इसमें वो भी बताया था, चार कोण ऐसे होते हैं जो एक दूजे के लिए ही बने होते हैं, उसमें तीसरे की जगह नहीं होती है, है ना। चार होते हैं ना वो। और दो ऐसे होते हैं जो कुछ कुछ दिन जिससे तालमेल बन जाए उसी के साथ सेटलमेंट हो जाते हैं। बताया था ना जब कोण पढ़ा रहे थे, जो लोग जुड़े रहे होंगे उनको याद होगा, उनको याद होगा ना। तो <clears throat> वो कौन कौन से हैं भाई जो एक दूजे के लिए ही बने होते हैं, तीसरे की जगह नहीं होती उसमें? कौन कौन से हैं बताइए। मैंने नाम बताया था ना जब पढ़ाया था तो, जैसे समकोण हो गया, समकोण सिर्फ और सिर्फ एक ही होता नब्बे अंश का, बाकी दूसरा नहीं होता उसका कोई। समकोण में कोई दूसरा नहीं होता है, ऐसा नहीं अस्सी वाले को भी समकोण बोल देंगे, नहीं। एक बताया था संपूर्ण कोण, यानी कंप्लीट एंगल बताया था। कंप्लीट एंगल में सिर्फ 360 अंश का ही होता है, एक ही होता है और कोई दूसरा नहीं होता है, बताया था ना। और ऋजु कोण बताया था जिसे स्ट्रेट एंगल बोलते हैं, वो भी सिर्फ 180 अंश का ही एक ही कोण होता है, उसके भी और कोई दूसरा नहीं होता है। एक और बताया था शून्य कोण बताया था।
बाकी दो ऐसे हैं खतरनाक, जो अधिक कोण और न्यून कोण हैं, उनके अट्ठारह कोण अलग अलग होते हैं, बहुत सारे होते हैं अलग अलग। वृत्त पढ़ना है। क्लास नंबर ये थर्टी थ्री है, D E L E D, diploma in elementary education. क्या आप लोग जानते हैं वृत्त कौन से जानवर का नाम है भाई? हाँ, सर्कल क्या है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी पढ़ना है। सर्कल क्या है, वृत्त क्या है, उस बिंदु के बिंदुपथ को, उस बिंदु के बिंदुपथ को जिसकी किसी स्थिर बिंदु से, जिसकी किसी स्थिर बिंदु से दूरी सदैव एक समान रहे, क्या रहे? सदैव एक समान रहे, उसे क्या कहते हैं? वृत्त कहते हैं। यानी उस बिंदु के बिंदुपथ को जिसकी किसी स्थिर बिंदु से दूरी सदैव एक समान रहे, उसे वृत्त कहते हैं। इसके बारे में संपूर्ण अध्ययन करना है, ठीक है। उस बिंदु के बिंदुपथ को जिसकी किसी निश्चित बिंदु से दूरी हमेशा क्या रहे, एक समान रहे। यानी ये जो सेंटर है, यहां से आप किसी भी तरफ को नापोगे हमेशा दूरी क्या आएगी, इक्वल आएगी। समझ में आ रहा है ना? तो आप लोग उम्मीद है कि वृत्त समझ गए होंगे, परिभाषा लिख लीजिए। इसमें मेन है जो मैं वो बता रहा हूं, समझिए साथियों। इस पॉइंट को हम लोग सी से प्रायः डिनोट करते हैं और इस सी को क्या बोलते हैं, केंद्र बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे? केंद्र बोलते हैं। यानी बीच में जो बिंदु होता है जहां पर एक प्रकार से प्रकार रख के ऐसे सर्कल को ड्रा करते हैं, उसे क्या बोलते हैं, सेंटर बोलते हैं। ओके। और इस सेंटर से इस परिधि यानी जो चारों तरफ ये खींचा गया है, इसको मिलाने वाली रेखा, अगर हम इसका नाम ए लिख दें तो जो ए सी है वो क्या है, त्रिज्या है। क्या है साथियों? त्रिज्या है, जिसे इंग्लिश में रेडियस बोलते हैं। क्या बोलते हैं प्रिय साथियों? इसे रेडियस बोलते हैं। आप लोग मुझे बताओ कि एक वृत्त में कितनी रेडियस खींची जा सकती है? एक वृत्त में कितनी त्रिज्याएं खींची जा सकती हैं? पहला ऑप्शन है केवल एक, दूसरा ऑप्शन है चार त्रिज्याएं, तीसरा ऑप्शन है तीन, और चौथा ऑप्शन है अनंत, बहुत सारी। कितनी बोलो? प्रिया कुमारी, ठीक है, बहुत अच्छे भाई। पंकज, अभिषेक कुशवाहा, चांदनी, आदित्य, ठीक है, बहुत अच्छे जिन्होंने जवाब दिया। तो साथियों एक वृत्त के अंदर हम लोग अनंत त्रिज्याएं खींच सकते हैं, इनफाइनाइट खींच सकते हैं, इसकी कोई लिमिट नहीं होती है, ठीक है। अनंत त्रिज्याएं खींची जा सकती हैं चारों तरफ को, चाहे जितनी खींचो, कोई गिनती नहीं होती है, ठीक है। और हाँ, अगर इसी सेंटर से यानी केंद्र से होते हुए वो रेखा सीधा सीधा अगले तरफ जाके छू जाए, टच कर जाए, मान लो अगर यहां पर हम बी लिख देते हैं, तो साथियों ये रेखा पूरा पूरा जो ए बी है बाबू, इसको क्या बोलते हैं? व्यास बोलते हैं। क्या बोलते हैं? व्यास बोलते हैं, जिसे इंग्लिश में डायमीटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डायमीटर बोलते हैं। त्रिज्या को इंग्लिश में रेडियस बोलते हैं, यानी ए सी इज रेडियस और A B is diameter and C is centre. समझ में आ रहा है ना? आ रहा है ना? लेकिन अगर कोई रेखा केंद्र को ना टच करे, ये ऐसे इसी में अपना कूदे फांदे, तब क्या होगा भैया? मान लो इसका नाम डी और ई हो गया, बताइए डी ई को क्या बोलेंगे? नाम बताओ क्या बोलेंगे इसे? हम लोग पढ़ रहे हैं सर्कल, वृत्त पढ़ रहे हैं ना। तो साथियों कोई रेखा जो केंद्र को टच ना करे, जैसे मैंने उधर दो खींचा है डी ई, और वैसे निकल जाए साइड से, तो उसे क्या बोलते हैं? कॉर्ड बोलते हैं, C H O R D, यानी हिंदी में इसे जीवा कहा जाता है। क्या कहते हैं? जीवा कहा जाता है। Ayushi Rajput, Annu Shukla, Prakash, status for you, Rachna, Dipendra, क्या बोलते हैं? जीवा बोलते हैं भैया। क्या बोलते हैं बाबू? जीवा बोलते हैं। तो डी ई क्या है? जीवा है, जिसे इंग्लिश में कॉर्ड बोलते हैं, लिख लेना, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है? ये आप पढ़ रहे हो सर्कल, वृत्त, तो वृत्त की ये थोड़ी थोड़ी बेसिक फंडामेंटल है, ठीक है। और जो ये चारों तरफ की बाउंड्री होती है ना भैया, ए बाबू राजा समझ लो थोड़ा सा ना यार, इसको सरकमफ्रेंस बोलते हैं या फिर परिधि बोलते हैं। चारों तरफ की क्या बोलते हैं? परिधि बोलते हैं, सरकमफ्रेंस बोलते हैं, ठीक है। समझ में आया ना? ये तो थी इनकी बेसिक बातें, हाँ, जो मैंने आपको बता दिया। अब इनकी कुछ और भी विशेषताएं, क्योंकि आपको इन्हीं के बारे में आज पढ़ना है। विशेषताएं सही लिखा हूं ना? मैं सही तो लिखता हूं, लेकिन कभी-कभी गड़बड़ा जाता है। हिंदी बड़ी कठिन है, इसको ऐसे बोलते हैं, इंग्लिश में इसको प्रॉपर्टी बोलते हैं, प्रॉपर्टीज। ओके साथियों, विशेषताएं क्या होती हैं? इसे करेक्टरिस्टिक्स भी बोलते हैं, जो भी हो छोड़िए, हम लोग हिंदी में ही पढ़ेंगे। इनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं बताइए।
लिखिए लिखिए, कॉपी पेन लेकर के मैं लिखूंगा नहीं, लिखिए। नंबर एक लिखिए, एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हमेशा बराबर होती हैं। एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हमेशा बराबर होती हैं। लिख लिए। दूसरा लिखिए, अब वृत्त को सभी, वृत्त को सभी व्यास केंद्र पर समद्विभाजित करते हैं। वृत्त को सभी व्यास केंद्र पर समद्विभाजित करते हैं। यानी अगर इसमें से हम जीवा को हटा दें, इसमें से अगर हम जीवा को हटा दें तो ये वृत्त दो भाग में बंट जा रहा है, दो पार्ट में बंट जा रहा है। कौन कौन? एक तो ये ए बी हो गया और एक इधर वाला ए बी। यानी जैसे एक तरबूज है, बीच से काट दीजिए तो तरबूज आधा आधा हो जाता है ना, वैसे वृत्त को क्या करता है, जो व्यास होता है वो दो भाग में बांटता है बराबर बराबर। समझ में आ रहा है ना? हाँ, अरविंद चक्रवर्ती को पांच मिनट के लिए होल्ड कर दीजिए, बहुत छटपटा रहे हैं ये, इनको पांच मिनट होल्ड करिए। दूसरा, दूसरा हो गया ना, तीसरा लिखिए। पहला मैंने लिखवाया साथियों, एक ही वृत्त की सभी त्रिज्याएं आपस में बराबर होती हैं। दूसरा, वृत्त के जो सभी व्यास होते हैं, ऐसे बोल सकते हैं वृत्त के सभी व्यास वृत्त को दो बराबर बराबर, ओ सॉरी, वृत्त के सभी व्यास वृत्त को केंद्र पर दो बराबर बराबर भागों में बांटते हैं। ठीक है, अगला लिखिए, यदि दो वृत्त की त्रिज्याएं आपस में बराबर हैं, यदि दो वृत्त की त्रिज्याएं आपस में बराबर हैं तो दोनों वृत्त आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। ठीक है, तो दोनों वृत्त आपस में बराबर होंगे। चौथा नंबर लिखिए, बराबर वृत्तों की परिधि भी आपस में बराबर होती है। बराबर बराबर वृत्तों की परिधि यानी सरकमफ्रेंस भी आपस में इक्वल होती है। लिख लीजिए अगर आप वास्तव में पढ़ने वाले हैं तो, जरूरी है लिखना। ठीक है, ये वृत्त की क्या है, खासियत है। नहीं लिख पा रहे हैं तो वीडियो को थोड़ा बैक करके फिर से सुन लीजिए, वीडियो थोड़ा पीछे करेंगे फिर सुनाई पड़ेगा। वृत्त के भीतर, अगला लिखिए, वृत्त के भीतर किसी बिंदु से केंद्र की दूरी हमेशा त्रिज्या से कम होती है। वृत्त के भीतर किसी बिंदु से केंद्र की दूरी हमेशा त्रिज्या से कम होती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने कहा इसमें ए सी त्रिज्या है, हाँ, अगर मैंने एक और खींच दिया ओ सी, तो ये भी क्या है, त्रिज्या है। लेकिन अगर वृत्त के भीतर हम कोई पॉइंट ले लेते हैं, मान लो यहाँ ले लिए, तो अगर हम इसको मिलाते हैं, मान लेते हैं इसका नाम हमने रख दिया ए जेड, सॉरी जेड रख दिया, तो साथियों जो सी और जेड है ना, इसकी दूरी, इसकी दूरी हमेशा ए बी या ओ सी या बी सी से कम होगी, यही कहा जा रहा था। समझ में आया ना? जैसे कोई और पॉइंट ले लेते हैं, यहां ले लेते हैं, मान लो इसको मैंने यहां मिला दिया, तब अगर इसका नाम मैंने वाई सी रख दिया, तो ये वाई सी की जो दूरी है, वाई सी की जो लंबाई है, वो हमेशा बी सी या ए बी से कम होगी, क्योंकि ये परिधि में टच नहीं कर रही, उसके थोड़ा पहले ही है। समझ में आया ना भाई? ये प्रिया कुमारी को ब्लॉक करिए, इनको पंकज की बड़ी फिक्र हो रही है, और पंकज को इनसे ज़्यादा मतलब और ज़्यादा फिक्र है, तो इनको लोग को हटाइए यहाँ से, क्योंकि पढ़ने दीजिए। हम्म, ये छोटे बच्चों की क्लास नहीं है, ये उन लोगों की क्लास है जो इस क्षेत्र में महारत हासिल कर चुके हैं, अब उनकी इच्छा नहीं इसमें और कुछ करने की, है ना। तो ऐसे इन लोगों को यहाँ से हटाइए, अभी ये लोग नादान हैं, अभी एक्सपर्ट नहीं हुए हैं। चलिए छठवां नंबर लिखिए, एक केंद्रीय, एक केंद्रीय वृत्त कभी आपस में काटते नहीं हैं, कभी आपस में काटते नहीं हैं। एक केंद्रीय वृत्त कभी आपस में काटते नहीं हैं। इसमें कुछ मैंने और भी चीजें लिख के रखा था लेकिन वो मिल नहीं रहा है। हो गया। एक वृत्त का केवल एक ही केंद्र होता है, सबसे बड़ी बात यह भी है, एक वृत्त का केवल एक ही केंद्र होता है, एक ही सेंटर होता है, एक से अधिक केंद्र वृत्त में नहीं होते हैं। समझ गए ना? ये था वृत्त की विशेषताएं जो मैंने लिखवा दिया सात आठ, आप लोगों ने उम्मीद है कि लिख लिया होगा। हम्म, ठीक है। अच्छा पंकज दो लोग हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, किसी को ब्लॉक नहीं किया जा रहा, लेकिन आप लोग बात मत करो, सिर्फ पढ़ाई करिए, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई। हम्म, क्योंकि वक्त जब बीत रहा है ना, जैसे जो लोग डीएलएड कर रहे हैं वो तो अक्सर 18 से 25 साल तक हो गए होंगे, आने वाले दो से तीन साल में ना लोग ये नहीं पूछेंगे आपके कितने बॉयफ्रेंड हैं, कितने गर्लफ्रेंड हैं, कितने फ्रेंड हैं, ये पूछेंगे करते क्या हो, हम्म, करते क्या हो, कमाते कितना हो, क्या प्रोफेशन है आपका। तो क्या इसे मुंह बना लोगे, क्या करोगे, गिला के दिखा दोगे फोन करके, आवा आओ बाबू दिखाई तो का बोला बता है, क्या करोगे बताओ। तो इसलिए पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए, बड़े अनुभव के साथ बोल रहा हूँ ये सब, आप समझ रहे होंगे। हम्म, तो क्या इसमें मैंने आपको व्यास बता दिया, त्रिज्या बता दिया, परिधि बता दिया, केंद्र बता दिया, मुझे तो नहीं लगता कि इसमें और कुछ बचा है, हो गया। और क्या है भाई इसमें, वृत्तखंड, परिकेंद्र, कुछ चीजें हैं जो यहाँ पर नहीं बताई जा सकती हैं, उनको गोला प्रकार पटरी पेंसिल से दिखाना पड़ेगा, ठीक है, तो यहाँ पे वो नहीं हो सकता है। हाँ, कुछ क्वेश्चन आप लोग कर सकते हैं, आ, क्योंकि मैंने इसमें कोई सूत्र नहीं बताया है। तो लिखिए, एक वृत्त की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है तो वृत्त का व्यास बताइए। एक वृत्त की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है तो वृत्त का व्यास बताइए। देखिए ये बातें छोटी छोटी होंगी भले, क्वेश्चन बहुत छोटे छोटे हैं, सूत्र बड़े छोटे छोटे हैं, लेकिन ये आपको आना चाहिए, जरूरी है, ठीक है, आना चाहिए आपको। आ, कोई बताया? अनुपम मौर्य छः सेंटीमीटर, ठीक है, बहुत अच्छे, आ, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ये एक सर्कल हो गया, मान लेता हूँ कि ये थ्री सेंटीमीटर है भैया, ये क्या है, थ्री सेंटीमीटर है। देखिए सिंपल सा बात है, मैंने अभी बताया है, बहुत दिन से बता रहा हूँ, बताते बताते बुढ़ाया गया, लेकिन आप लोग समझो तब ना। जो त्रिज्या होती है वो व्यास की आधी होती है ना, तो इसका एक सूत्र होता है, व्यास बराबर दो गुणा त्रिज्या। हम्म, अगर व्यास को d मान लिया जाए, त्रिज्या को r मान लिया जाए, तो d equal to into r, ये फार्मूला होता है। इसी का जस्ट उल्टा भी कर लीजिए, अगर r निकालना है तो d अपान टू हो जाएगा। ये सूत्र होता है इनकी त्रिज्या और त्रिज्या निकालने का, समझ रहे हो ना आप लोग। तो मैंने कहा था कि अगर त्रिज्या थ्री सेंटीमीटर दी गई है, आपको व्यास निकालने हैं तो आप डबल कर दीजिए, हो गया। हम्म, हो गया ना। लेकिन लेकिन क्या है, अगर इसकी परिधि निकालना हो तो कौन कौन कर लेगा भाई? हम्म, अगर इसकी परिधि निकालनी है तो क्या आएगा? अच्छा इसकी परिधि निकाल के बताओ, सात रख लो इसको, त्रिज्या को सात सेंटीमीटर ले लीजिए, अब बताइए इसकी परिधि कितना आएगी। यानी सर्कमफ्रेंस निकालना है, मतलब ये पूरा पूरा निकालना है, ये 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 परिधि कितना आएगी, इसका तो कोनो का सूत्र वह ना याद हुए। सर्कमफ्रेंस कितना होता है? टू पाई आर होता है ना, टू पाई आर ना होता है ना। तो भाई सिंपल सा लगा दो टू पाई आर, हाँ सूत्र लगा दीजिए two pi r, two into pi का मान बाईस बटा सात, आर का मान सात। देखो मैंने अभी इसीलिए इसको बदल दिया था, ये कट जाएगा, फोर्टी फोर आएगा, फोर्टी फोर सेंटीमीटर। कितना आएगा? Forty four. अंजलि वर्मा, दीपेंद्र, ठीक है। अगर ये सिर्फ थ्री रह जाता तो क्या करते? तो यहाँ कटता नहीं बस, और क्या, और पाई का मान भी ना रखते फिर, यानी छः पाई आता। अगर इसको आर को तीन ले लिया जाए तो सिक्स पाई आता, ठीक है। अगर पाई का मान रख भी दोगे तो कटे वटेगा तो है नहीं, कोनो मतलब निकलेगा नहीं। सबको समझ में आ रहा है ना? लेकिन आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं भाई, क्यों? मज़ा नहीं आ रही है? हम्म कुछ शेर शायरी जो जोक चुटकुल्ला लेके आया करें का यहाँ, मज़ा भी आए बीच बीच में। सभी साथी फट से क्लास को लाइक कर दीजिए तुरंत, जल्दी करिए। इसमें ये जो भी थे वृत्त में लगभग हो गए। अब कुछ रचना वाले टॉपिक हैं जो यहाँ पर बिना औजार के नहीं हो सकते हैं, और वो औजार यहाँ पे दिख नहीं पाएगा क्योंकि ये कैमरा बड़ा दूर है। मतलब गोला प्रकार, पटरी, पेंसिल और ये सारी चीज़ें। इसका मैं आपको वीडियो दूंगा या कल के लाइव में दिखाऊंगा, कुछ व्यवस्था करूंगा, ठीक है। इसमें कुछ परमीय भी सिद्ध करवानी है, जैसे कि वृत्त के केंद्र को जीवा के मध्य बिंदु से मिलाने वाली रेखा जीवा पर लंब होती है। सिद्ध कीजिए वृत्त की जो त्रिज्या होती है व्यास की आधी होती है, वगैरह वगैरह। हम्म तो जो सिंपल सी चीजें थी यहाँ पर बताने लायक, मुझे लगता है कि वो हो गए हैं। अच्छा ये बताइए, आयत के कोई गुण बताइए आप लोग। रेक्टेंगल की कोई प्रॉपर्टी याद है आपको? बोलिए, आयत के गुण कोई भी एक प्रॉपर्टी बताइए आप लोग, मैंने पढ़ाया है। आयत का कोई एक ऐसा गुण बताइए जिससे सिद्ध हो जाए कि वो आयत है। जैसे सब लोगों का कोई ना कोई गुण होता है ना, हाँ समझ रहे हो कि नहीं? कुछ लोगों का गुण होता है बाल वाल बड़े ढंग से बना के चलते हैं, हाँ तो उनको कोई भी अगर पूछेगा बताओ बताओ किसके बारे में, अरे वही जो बलवा इसे इसे बना के चलता है या चलती है। मतलब अब कुछ ज़्यादा बोलेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए नहीं बोल रहे हैं, आप लोग समझ गए होंगे ना।
क्लास सही चल रहा है ना, फंस तो नहीं रहा वीडियो ना? ठीक है, मैंने पूछा कि आयत का कोई गुण बताइए, तो इसमें सबसे पहले जो जवाब आया है वो है फिजा खान का। इन्होंने कहा कि प्रत्येक कोण नब्बे का होता है। तीन सम एक सौ अस्सी, ये तीन सम एक सौ अस्सी का है भाई। और कोई एनीवन? प्रीति क्रिएशन, सामने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, बिल्कुल सही है। अनुपम जी बहुत अच्छे, अंजलि, रुचि और रचना, कॉमेडियन एम एस हाशमी। हर कोण नब्बे का नहीं होता, प्रत्येक कोण ऐसे बोल सकते हैं। हाँ ये भी सही है आपका, एवरी एंगल नाइन्टी का होता है, ठीक है। तो साथियों अगर हम बोलें मोटा मोटा आपने पूरा डीएलएड का किताब ये खत्म कर लिया। हाँ डीएलएड यानी बीटीसी का कोर्स आज से खत्म हो गया, बड़ी खुशी की बात है, मुझे पता भी नहीं था खत्म हो गया। तो आपका फ़र्स्ट सेमेस्टर की जो क्लास है बत्तीस क्लास में सब खत्म हो गया है। अब डीपली इसमें रिवीजन करना है। हम्म किसी को अगर लग रहा है कि कोई चैप्टर छोड़ दिया गया जो आपको नहीं पढ़ाया गया तो बताइए। डीएलएड यानी बीटीसी प्रथम सेमेस्टर का मैथ का कोर्स खत्म हो गया है, लेकिन जाना नहीं खुशी मचा के कि जाओ चलो डांस करो कल से, अब तो खत्म होएगा, नहीं, अभी ये खत्म हुआ है, मतलब नॉर्मली खत्म हुआ कि कोई इल्जाम ना लगाए मेरा कोर्स नहीं खत्म हुआ। अब हम इसको गहराई से चाट डालेंगे पूरा एक तरफ से, समझ रहे हो ना, मतलब समझ रहे हो कि नहीं जो मैं कहना चाहता हूं। अभी इसको क्या करना है, खूब अच्छे से रिवाइज करना है, खूब अच्छे से इसको क्या करना है, रिवाइज करना है। जो जो चीजें मैंने रूल में पढ़ाया, छोटे छोटे क्वेश्चन, थोड़े थोड़े क्वेश्चन हुए हैं, उसमें क्या करने हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हल करने हैं, एक टाइप के, एक एक टाइप के खूब सारे क्वेश्चन हल करने हैं। डांस करना भी शुरू कर दिए कुछ लोग। चलो तो एक क्वेश्चन बताइए, संपूर्ण कोण कितने अंश का होता है? संपूर्ण कोण मींस कंप्लीट एंगल कितने डिग्री का होता है? ए भाई डांस वांस मत करो, चलो बताओ पहले, पहले बताओ फिर कर लेना। चलो ए रुक जा रुक जा। हम्म। अगला क्वेश्चन, सबसे छोटा न्यून कोण कितने डिग्री का होता है? अंजलि ये तो बहुत पहले बता दिया गया होगा अगर आपके चैप्टर में होगा तो। सबसे पहला जवाब आया है भाई इसमें आ, सुप्रिया का, आ, फिजा खान और पंकज, तीन लोग का नाम बोलूंगा बस बस बस। सबसे छोटा न्यून कोण कितने डिग्री का होता है? 180 अंश के कोण को क्या कहते हैं, उसका नाम क्या है? रचना गलत है। सिंगल बॉय तुम्हारा भी गलत है बच्चा। और वंशिका ठीक है, सही है, लगभग सही है। चलो फिजा खान ठीक है।
सरिता, क्यों 45 से नीचे न्यून कोण नहीं होता है का? 180 अंश के कोण को क्या बोलते हैं? सबसे पहला इसका जो सही जवाब आया है, 180 अंश के कोण को ऋजु कोण बोलते हैं, उनका नाम है दीपेंद्र। दीपेंद्र जी बहुत अच्छे, वेरी गुड दीपेंद्र जी, बहुत अच्छे। ठीक है, ये आप लोगों ने पढ़ा है ना, पढ़ा है ना। एक एकदम छोटा सा क्वेश्चन बताइए, एकदम छोटा सा, इससे छोटा क्वेश्चन भगवान बना के गए ही नहीं, नहीं तो मैं वही बता देता। हाँ, वो ये है कि ये त्रिभुज है, लग तो रहा है त्रिभुज है, बाकी जो भी हो भगवान जाने, हाँ ईश्वर प्रभु जाने। चलो बताओ, अगर इसका एक एंगल 45 का है और एक एंगल मैं मान लेता हूं कि 75 का है, तो चाचा बताओ कि क्या होगा? सी नंबर कितने का होगा? पंकज, रवि कुमार, हाँ बोलिए बोलिए बोलिए, कितने का होगा? सोचिए और बताइए, कर लेंगे इसको भी। अच्छा, ये रिवीजन है, हो रहा है, क्या हो रहा है? रिवीजन हो रहा है क्योंकि सब खत्म हो गया। भाई सिंगल बॉय, तुम तो बड़ा अजीब टाइप का कमेंट कर रहे हो, खतरनाक टाइप का, लेकिन उत्तर तो गलत है। अनुपम का सही है, गौतम का गलत है, और सुप्रिया का सही है, माहिरा का सही है, रेखा का भी सही है, प्रियंका ठाकुर जी सही है। हम्म सही है, आप लोग सही दिशा में जा रहे हो। एक और बताइए, वन अपान फाइव को परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो कितना परसेंट आएगा भैया बता दो ना राजा, चलो कितना आएगा? वन अपान फाइव को परसेंटेज में कन्वर्ट करोगे तो कितना परसेंट आएगा? दिमाग और कान खुला रखिए, हाँ। और जिन लोगों की क्लास के साथ साथ में गुपचुप वाली चैटिंग भी हो रही हो, वो लोग उसको ना करें, बंद कर दें, क्योंकि मैंने देखा है, सुना है कि लोग पढ़ते भी रहते हैं, कोई मूवी देख रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, बीच बीच में ऊपर से ऐसे नोटिफिकेशन आता रहता है, उसमें भी दिमाग जाता रहता है। तो इस दिमाग का उपयोग सही जगह करें, समझ रहे हैं ना? अभी थोड़ी देर के लिए, बाकी वही करना रात भर, कोई दिक्कत नहीं, हम नहीं मना करेंगे। तो इसका सबसे पहला सही जवाब अगर बात करें तो पंकज जी ने बताया था, लेकिन इन्होंने थोड़ा सा गड़बड़ किया था। दीपेंद्र ने बहुत अच्छे तरीके से बताया था, दीपेंद्र बहुत अच्छे, ट्वेंटी परसेंट आएगा ना। साथियों मैंने बताया था कि परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए हमेशा क्या करते हैं, हंड्रेड से मल्टीपल करते हैं, इसको हल करेंगे ऐसे तो बराबर कितना आएगा, बीस परसेंट। कितना आएगा, ट्वेंटी परसेंट।
कोई दिक्कत किसी को नहीं ना? अच्छा ठीक है, रिवीजन बहुत जरूरी है, याद रखना। अरे हम पढ़ते थे हम लोग ना, हमारे एक गुरुजी थे, प्रणाम उनको, गुरुजी हमारे बहुत हम लोग का बड़ा मजा लेते थे, कहते थे का हो फलाने याद होएगा, तो हम लोग कहते थे हाँ गुरुजी पढ़ सब लिए ही याद भी होएगा, लेकिन अब रिवीजन बाकी है, समझ रहे हो? तो क्या कहते थे, हाँ ये पेपर तक कहना रिवीजन बाकी है, और रिवीजन बाकी रह जाएगा, इसलिए क्या करिए, पढ़ने के तुरंत बाद रिवीजन करिए। ये नहीं कि रिवीजन बाकी है बाकी है बाकी है तो बाकी रह जाएगा, फिर कभी रिवीजन नहीं होने वाला है। और जब तक रिवीजन नहीं होगा तब तक क्या होगा, तब तक बातें क्लियर नहीं होंगी। जैसे होता नहीं कोई किसी को कुछ बोलता है तो क्या कहता है, हाँ का का क्या, समझ रहे हो कि नहीं? मतलब आदत होती कुछ लोगों की, सुन लेंगे फिर भी बोलेंगे क्या का, तो वो कंफर्म करते हैं तभी कुछ बोलते हैं। तो वैसे क्या इसमें भी कंफर्म करना है आपको। आगे एक और बताइए, अगर किसी परीक्षा का पूर्णांक 800 है, हम्म, और कोई उसमें से प्राप्तांक 680 नंबर पाता है तो कितना परसेंटेज है बताइए, कितना परसेंट है? पंकज आपका सही था, लेकिन आपने परसेंटेज का चिन्ह नहीं लगाया था। पंकज, परसेंटेज का चिन्ह ना लगाने के कारण आपका गलत था। बताइए जवाब दीजिए कितना आएगा? हम्म बोलिए। ए भाई साहब, ये मैंने पढ़ाया था ना आपको, सीपी यानी क्रय मूल्य, किसी वस्तु का सीपी यानी क्रय मूल्य बारह सौ रुपये है, एसपी यानी कि सेलिंग प्राइस उसका नौ सौ रुपये है, तो ये बताओ परसेंटेज प्रॉफिट कितना होगा? पढ़ाया है ना मैंने इसको कि नहीं पढ़ाया है ना? हाँ पढ़ाया है ना, पढ़ाया है ना, हाँ बताओ चलो। बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड। इसमें अगर मैं बात करूं आंसर देने वालों की कमी नहीं है, एक से एक खतरनाक वीर है इसमें। सबसे पहला जवाब लकी ने बताया है 85%, अन्नू बलियान ने भी वही बताया, लेकिन इन्होंने परसेंटेज नहीं लगाया, एक कदम और आगे हैं। पंकज ठाकुर बहुत अच्छे, ओ सॉरी प्रियंका, मतलब नाम एक जैसे है तो गड़बड़ हो जा रहा है। साथियों इसका परसेंटेज निकालने के लिए मैंने सूत्र बताया था आपको, प्राप्तांक को गुणा करना है 100 से, क्यों भैया यही है ना, पूर्णांक से भाग दे देना है। ए भाई रुक जाए एक मिनट, पूर्णांक 800 था, यही करना है ना, दो जीरो से दो जीरो गया, आठ से काटेंगे आठ छंग अड़तालीस कट जाएगा, आठ अठाई चौंसठ, आठ पंचे चालीस। एट्टी फाइव परसेंट वालों का सही है। ये फार्मूला बताया था, जो प्राप्तांक है उसको सौ से गुणा करके पूर्णांक से भाग दे देते हैं, टोटल परसेंटेज आ जाता है। ठीक है, इसमें कितना परसेंट का प्रॉफिट है पहले तो ये जानो रे भैया कि प्रॉफिट है कितना, परसेंटेज बाद में निकालना। हाँ, अगर छोटा सा बच्चा है तो पहले वो उठ के बैठना सीखता है, पहले दौड़ने नहीं लगता है, है ना, पहले उठ के बैठना सीखता है, चिल्लाता है, कहाँ पहुँच करता है, उसके बाद बैठने लगता है। तो मम्मी उसको ले ले बाबा आजा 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 बाबू आजा आजा, उसको चलाती है धीरे धीरे, लद लद गिरता रहता गिरता रहता, फिर जाके चलता है, तब दौड़ता है, तब मार करता है, समझ रहे हो? तब ये व्हाट्सएप में जो कर रहे हो इसको करता है बाद में। तो प्रॉफिट कितने का हो रहा है? तीन सौ का हो रहा है, क्योंकि खरीदा, ए भैया प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है इसमें यार? ये कहाँ जा रहे हैं दुनिया? ये सेलिंग सीपी यानी कॉस्ट प्राइस बारह सौ था, बेचा नौ सौ में बेचारा, ये प्रॉफिट नहीं हो रहा, लॉस हो रहा भैया। बारह सौ रुपये में खरीदा था, नौ सौ रुपये में बेच रहा है, कितने में? नौ सौ रुपये में बेच रहा है, तो ये प्रॉफिट नहीं होगा, यहाँ पे लॉस हो रहा है। तीन सौ का ना, कितने का? तीन सौ का। तो क्या करेंगे, परसेंटेज हानि बराबर या लॉस बराबर लिखेंगे। तो हानि कितने की हो रही? तीन सौ की, गुणे सौ बटा कितने में खरीदा था? बारह सौ। जीरो से जीरो कट गया, इनको काट पीट दीजिए, ये कट जाएगा क्या? ट्वेंटी फाइव कौन बता रहा भाई, कट जाएगा क्या? बारह दूना चौबीस, बारह पंचे साठ, हाँ ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे, इतने सुंदर सुंदर बच्चे हो आप लोग कि मैं क्या कहूँ। चलो अच्छे हो, चलो ठीक है, ट्वेंटी फाइव परसेंट आ गया ना सभी को। आज टाइम नहीं बीत रहा है क्योंकि कोर्स खत्म हो गया, मैंने सोचा थोड़ा रिवीजन कर दूं तो चार टाइम बीत जाए बंद करें, लेकिन ये खत्म नहीं हो रहा है। ज़िंदगी में पहली बार हुआ जब मैंने टाइम बिताने के लिए सोचा, नहीं तो ज़िंदगी में टाइम ना मेरे हाथों से इतना तेज भागता है कि मैं पकड़ता रह जाता हूँ। चलिए फिलहाल ये तो बात निकल गई ऐसे ही, बाकी टाइम बिताने की बात ही नहीं, बहुत सारा काम है अभी इसमें। आप लोग जानते हैं बिंदु क्या है? पॉइंट, व्हाट इज पॉइंट, मैंने पढ़ाया था बिंदु। इसकी परिभाषा अगर आ गया लिखने को, बिंदु क्या है तो क्या बताओगे आप? ये बिंदु बोल रहा हूं मतलब पॉइंट, बिंदु किसी का नाम नहीं, क्या है बताइए?
सोचिए और बताइए। भाई पीछे से कुछ गड़बड़ तो नहीं दिख रहा है? इधर घूमता हूँ तो मैं खुद नहीं देख पाता हूँ, पीछे घूमता हूँ तो आप लोग देख लेते होगे। कौशल्या मौर्य, गौतम, देखो भैया पढ़ने आया हो ना बाबू, तो पढ़ लीजिए, अच्छा काम करोगे तो खुद ही नाम होगा। हाँ, जहां से अनंत रेखाएं खींची जा सकें उसे बिंदु कहते हैं, और कोई जिसकी लंबाई नहीं होती है। ठीक है स्नेहा, अनुपम, नीलम यादव, किसी पेंसिल के नोक चिन्ह को बिंदु कहते हैं। नोक चिन्ह को मतलब आपका भी भावनाएं सही हैं जो आप कहना चाहती हैं, लेकिन ये थोड़ा सा और अच्छे से बताना चाहिए। हम्म, कई तरीके से आप कह सकते हैं। आ, अगर इसे हम विज्ञान की भाषा में देखें तो एक ऐसी आकृति जिसकी कोई परछाई नहीं होती, जिसका कोई मतलब समझ रहे हो, परछाई समझ रहे हो कि नहीं, इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसे? <clears throat> हाँ, बीमा नहीं होती, ऐसे भी बोल सकते हो। एक ऐसा चिन्ह जिसकी ना तो लंबाई होती, ना ऊंचाई होती है, ना मोटाई होती है, कुछ नहीं होता है, वो बिंदु कहलाता है, लेकिन फिर भी वो एक चिन्ह होता है। ठीक है, हाँ, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई ना हो। बहुत अच्छे, आप लोग समझ रहे हो, बस बोल नहीं पा रहे हो। मतलब कहते हैं ना मुँह बा लेकिन निकलत ना बहरवा, ये दिक्कत यह है परीक्षाओं में ही दिक्कत हो जात ना भाई। राहत है मुँह में लेकिन हथवा में ना आवत, लिखत ना बनत। फिर आके का कहते हैं, हे हे सुन रही हो, हमें सब आवत रहन लेकिन हम लिखिन ना पान, बस समझ रहे हो कि नहीं, मालूम सब रहन लेकिन लिख नहीं पाए। तो वही हाल है, ई ना होने पाए इसलिए रिवीजन कर लीजिए, इसलिए रिवीजन कर लीजिए जिससे ये ना कहना रहे हाँ सब आवत रहन लिख ना पाए। तो ये बताइए, तीन एक्स का स्क्वायर धन यक्स का स्क्वायर, क्या इन दोनों को जोड़ा जा सकता है? क्या इन दोनों को जोड़ा जा सकता है कि नहीं? देखिए ये सजातीय पद हैं, सजातीय विजातीय मैंने बहुत अच्छे से बताया था आप लोगों को ना, बताया था कि जो लोग क्लास में पढ़ते हैं, कॉलेज में पढ़ते हैं, स्कूल में पढ़ते हैं, कहीं आपस में साथ में काम काज करते हैं, तो ऐसे दो लोग जो जिनकी सोच पसंद, हाँ, और क्या बोलते हैं उसे, कार्य, एक्टिविटी, गुण पर गुण, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, अगर मैच खाती हैं तो उनमें फ्रेंडशिप हो जाती है, दोस्ती हो जाती है, और दोस्ती क्या होती है बाद में प्यार में बदल जाती है, है ना। तो ये एग्जाम्पल के साथ मैंने आपको बेसिक वाली क्लास में पढ़ाया था शायद, अगर आपने देखा होगा तो। इन्हें यहाँ पे ज़्यादा हम डीपली नहीं बताने वाले हैं। अगर इनके चर यानी वेरिएबल्स इक्वल होते हैं और घात भी बराबर होती है तो ये सजातीय पद कहलाते हैं, है ना। घात बराबर होनी चाहिए और चर भी एक जैसे होने चाहिए तो सजातीय पद कहलाते हैं, है ना। तो ये घात भी बराबर है, चर पद भी बराबर है, इसलिए जुड़ जाएंगे। और जुड़ते कौन है, जुड़ते कौन है? ये घातवात सब देखने के लिए हैं। जैसे देखते नहीं हो नेता, अभी समय सबसे अच्छा एग्जाम्पल चुनाव का चल रहा है यूपी में, एक दूसरे पार्टी के प्रत्याशी जो है ना आपस में कभी लड़ाई नहीं करते हैं, उनके कार्यकर्ता मर कट जाते हैं, समझ रहे हो ना। अभी देखिए जिनकी सरकार बनेगी ना अगले मुख्यमंत्री उनको बधाई देंगे, समझ रहे हो कि नहीं। उनकी आपस में कभी लड़ाई नहीं होगी, ये लोग आपस में शादी ब्याह में भी जाएंगे, अपना इनका कभी दुश्मनी बैर नहीं होता है, इन लोग का एक गेम होता है भाई, हम तू खेला जाए, हाँ ये सब तो बेवकूफ़ हैं बीच में जो झंडा लेके घूम रहे हैं, समझ रहे हो कि नहीं। यानी उनकी कभी लड़ाई नहीं होती, उनका कभी बैर नहीं होता, केवल कार्यकर्ताओं में जंग होता है, गाली गलौच, यहाँ तक लोग अपने दोस्तों में लड़ाई झगड़ा कर लेते हैं। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसमें जब जोड़ते हैं ना तो जो दिख रहा है वो नहीं जुड़ता है, जो दिख रहा है वो नहीं जुड़ता है। इसमें इनके गुणांक गुणांक जुड़ते हैं, बस कोफिशिएंट जुड़ते हैं, घात वही लगी रहती है, समझ रहे हो ना। यानी इसका गुणांक क्या तीन है, इसमें इसमें गुणांक क्या वन है, दिख नहीं रहा है, समझ रहे हो ना। तो ये तीन और एक कितना हो जाएगा चार, तो ये हो जाएगा चार एक्स का स्क्वायर। यानी गुणांक गुणांक आपस में जुड़ जाते हैं, कोफिशिएंट जुड़ जाते हैं, घातें वैसे लगी रहती हैं, चर पद वही रह जाते हैं। समझ में आया ना, आया समझ में कि नहीं? आ, इसको मैंने क्यों बताया, इसलिए बताया क्योंकि आपको थोड़ा सा ज्ञान हो सके। चलिए एक और बताइए, यक्स का पावर थ्री और वन अपान यक्स का पावर थ्री, ये कितना आएगा? है तो बड़ी छोटी छोटी बातें, लेकिन आपके सेमेस्टर सिलेबस में इससे ज़्यादा बड़ा पढ़ना भी नहीं, नहीं हजम नहीं होने वाला, फिर हाजमोला अलग से खाना पड़ेगा। कुछ लोग सोच रहे होंगे इतना छोटा छोटा काहे दे रहे हैं, तो इतना ही है क्योंकि पहला पहला सेमेस्टर है, हाँ पहली पहली बार है, तो इससे ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो गड़बड़ हो जाएगा। अच्छा एक बात ईमानदारी से बताना, दिल से बताना, कसम खा के ना बताना, वैसे बताना। अरे इतनी अच्छी बात नहीं पूछने जा रहा हूँ, बस मैं यही पूछना चाहता हूँ कि आप लोगों को क्या इसका फार्मूला याद है? बताइए, याद है कि नहीं भाई?
क्या नाम है वो, हिमेश रेशमिया की हितेश, कुछ ऐसा कुछ कमेंट आ रहा है, ऐसे ही कुछ है कि अलग है। अरे वो काफ़ी पॉपुलर है भाई, गाने वाने में लोग देखते हैं, काफ़ी अच्छी तरह से सिंगिंग होती है। चलो अब लोग समझ गए होंगे। याद है, पक्का याद है? जैसे कहते नहीं वो लोग, हम तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकते हैं, हम तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकते हैं, कौन कहता है? आप समझ गए होंगे ना। लेकिन कह दो चलो उन्नीस का पहाड़ा सुनाओ, तब नहीं, इसको तो नहीं कर सकते, इसको तो नहीं कर सकते, बाकी सब कुछ कर सकते हैं। और वही बात वो क्या करता है, अगले पांच लोग से पहले भी बोल चुका होता है, लेकिन करता कभी नहीं। बोल चुका होता भी है और होती भी है, ऐसा मत समझना, इसमें होती ज़्यादा होता है, होता कम होता है। तो हाँ, ये फार्मूला मैं इसलिए दिया क्योंकि भैया इसका काम आगे लगेगा, जिंदगी में यूज होगा, इसको लिख लेना, ठीक है। तो लगभग मुझे लग रहा है कि हो गया ख़त्म। हाँ, चलते चलते एक और भी बात कर लेते हैं। ये बताइए, ध्यान देना, नहीं नहीं पागल नहीं कहते हैं, पागल हो जाते हैं। एक और मैं क्या बताने वाला हूँ, हम्म, पाँच के जी का, पाँच के जी का पाँच सौ ग्राम कितना प्रतिशत है? ये बड़ा खतरनाक क्वेश्चन है। पाँच के जी का पाँच सौ ग्राम कितना परसेंट है? देखो क्या कह रहा है, जीयू डिलीट भी कर दिया, इतना अच्छा बात लिखा था फिर भी डिलीट कर दिया। कितना परसेंट है जरा सोचिए और बताइए। देखो भाई सिंपल सा बात है, ये थोड़ा अलग है, ये थोड़ा अलग है, ये थोड़ा धोखेबाज बेवफा टाइप का जिसे बोलते हैं, समझ रहे हो कि नहीं? अब आप कहोगे ये सब बातें काहे बोल रहे हो, कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, बताऊंगा कभी, इधर सुनिए पहले। वो ये है कि इसका वास्तविक फेस अभी नहीं दिख रहा है, इसका नहीं दिख रहा है, समझ रहे हो ना? जैसे कोई कहता नहीं तो मैं तुम्हारे लिए चांद तारे तोड़ लाऊंगा, अब वो चांद तारा कभी देखा भी नहीं है खुद से, छुआ तक नहीं, लाएगा कहाँ से? समझिए मैं कहना क्या चाहता हूँ। आइए, ये ग्राम में है, ये क्या केजी में है। पहले तो इनको एक ही राशि में बदलिए, एक ही राशि में बदलने के बाद ही आप कुछ कर सकते हैं, समझ रहे हैं ना? जैसे है वैसे नहीं, इनका पहले रियल फेस दिखना चाहिए एक दूसरे को आमने सामने। कैसे हैं ये, आइए, ये पाँच के जी दिख रहा था ना, लेकिन ये वास्तव में पाँच हजार ग्राम है और ये कितना है, पाँच सौ ग्राम है। अब इनमें कंपेयर करना है, इनमें क्या करना है, कंपेयर करना है। देखो ये लोग संडे वाली बात जानने के लिए कितने उत्सुक हैं, किसी की इज्जत क्यों भाई सार्वजनिक करना चाहते हो? हाँ, और जिसकी प्रेम कहानी में बताने वाला था कहीं वो सुन के सुसाइड कर लिया तो क्या होगा बताओ? कहेगा अरे मेरी कहानी का तो प्रचार कर दिया इन्होंने। अब बताओ पता चले वो दोनों परानी देख रहे हो कहानी, तो जिनमें ये हुआ है बात, दोनों देख रहे हैं तो क्या होगा? हमें तो जीने नहीं देंगे दोनों मिलके। बताएंगे लेकिन किसी बहाने से बताएंगे कभी कि वो लोग ना जान पाए कि मैंने बता दिया आप लोगों से। हाँ, और कोई बताना नहीं, अक्सर वो लोग हमारी क्लास देखते हैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ, चुप चुप के ही देखते हैं लेकिन देखते हैं। चलिए तो भैया इसका परसेंटेज निकालना, निकाल लेना, मैंने बताया बहुत बार, निकाल लोगे ना? 500 को गुणा कर देना है किससे, 100 से, और 5000 से भाग कर देना है। क्यों सही जा रहा है गलत? तीन जीरो कट जाएगा। क्यों भाई दस परसेंट तो आ रहा है, ये सब पच्चीस परसेंट कहाँ से बता रहे थे? दस परसेंट तो आ रहा है या पच्चीस परसेंट कहाँ से बता रहे थे? ये देखो क्या बोल रही, बहुत गाली देंगे। हाँ सही बात है, नहीं बताएंगे, नहीं बताएंगे, किसी की स्टोरी नहीं बताएंगे, बहुत गाली देंगे, सही बात है। चुप्पे से बताएंगे, कभी क्लास में बीच में बता देंगे, वो लोग जान नहीं पाएंगे। समझ में आया ना? देखिए सही भी है, ये दस परसेंट ही आएगा। आप पाँच हजार का दस परसेंट निकालो, पाँच सौ ही आएगा भाई। या फिर तुम ऐसे ले लो मोटा मोटा, पाँच सौ को दस से गुणा करो तभी तो पाँच हजार आएगा ना। ठीक है, ये बताइए तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या कितनी होगी? तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी? गौतम जी ठीक है, बहुत अच्छा है, बहुत बहुत बधाई आपको कि आपने पहले बताया था। लेकिन भैया हो नाम के चक्कर में ना पड़ा करिए, एक्चुअली ना हमको दिखाई थोड़ा कम पड़ता है क्योंकि हमें दो तरफ एक साथ देखना पड़ता है, तो एक तरफ ही देख पाएंगे ना एक बार में। अच्छा आप लोग बताइए, पहाड़ा याद है आप सभी को? टेबल याद है? नाइनटीन सेवन जा कितना होगा बताइए? उन्नीस सत्ते कितना होगा? ये पहाड़े कुछ इस तरह से याद होने चाहिए क्योंकि जब हम लोग कैलकुलेशन करते हैं ना तो हम लोग गुणा भाग करने लगते हैं, दिमाग में रहना चाहिए खोपड़ी में। उन्नीस सत्ते कितना होगा? इसमें से उम्मीद है कि अधिकांश लोग को नहीं पता होगा, मुझे भी नहीं याद रहता था पहले, लेकिन अब पढ़ाते पढ़ाते ना अभ्यास हो गया। ठीक है, वन थर्टी थ्री, बहुत अच्छे, वेरी गुड। उर्वशी वर्मा भाई, इनका कमेंट तो आज पहले दिन आ रहा है, इन्होंने दो चार दिन क्लास देखा, उसके बाद ये मंगल ग्रह चली गई थी।
तो चला जाए फिर बंद करा जाए? अभी तो बहुत कुछ बचा है भैया, बंद काहे से करोगे ये बताइए। रोमन संख्या, रोमन संख्या यल, कैपिटल यल, ये किसका मान है? ये किसका मान है? यानी कि दशमलव संख्या पद्धति में इसका वैल्यू कितना होगा? जैसे इसका वी का पांच होता है, वैसे यल का कितना होगा? कितना होगा भाई बोलो ना। गौतम जी आप कहिए तो मैं आपके नाम का कल से बोर्ड लगा के आऊंगा यहाँ पे, हाँ जो भी देखेगा तुम्हें ही को नाम बोलेगा बस। इसमें सबसे पहला जवाब अगर किसी ने दिया है तो उनका नाम है अंकित पांडे। बहुत अच्छे Ankit ji, very good very good. अभी गौतम बाद में रोएंगे, मेरा नाम तो नहीं बोले। ठीक है, रोमन संख्या में अगर हम आगे बात करें, भाई नाराज मत होना, प्यार से बोल रहा हूँ यार, गुस्सा ना नहीं, चलो वैसे भी सब नाराज ही चल रहे हैं। हम्म सौ, हंड्रेड, हंड्रेड, इसको रोमन संख्या में कैसे लिखेंगे, किससे लिखेंगे बताइए, किससे लिखेंगे? नहीं इंसल्ट की बात नहीं, मैं ऐसे बोला कि यहाँ कम से कम जागते रहें आप लोग, सोए नहीं। और आप लोग क्लास को जब लाइव रहे तभी देखा करें, बाद में मैं क्लास देखने नहीं दूंगा, कल से हटा दूंगा। आप जब लाइव मैं पढ़ाता हूँ आप लोग आया करिए, टाइम निकाल के आइए। मैं अपना सब कुछ छोड़ छाड़ के आया हूँ पढ़ाने, आप लोग भी छोड़ दो कुछ देर के लिए, हाँ फिर चले जाना उसी में। चलो हाँ, तो ये थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स, इसको रोमन अंक में कैसे लिखेंगे? इसको रोमन अंक में कैसे लिखेंगे बोलिए, जल्दी करिए। देखिए अभ्यास प्रश्न में मुझे लग रहा है मजा आ रही है क्योंकि संख्या बढ़ रही है, जैसे जैसे रात बीत रही है वैसे वैसे संख्या बढ़ रही है। क्या बात है भाई। चलो एक और बताओ, अगर मैं रोमन अंक में ये पचास को ऐसे स्मॉल एल से लिखूं तो क्या ये सही है? क्या ये सही है, हाँ या नहीं बोलिए, यस या नो। आमिर, प्रियंका ठाकुर, रेखा, आयुषी, काय को मुंह बना रही हो? आवाज काफी लेट में जा रही है। अब वीडियो थोड़ा सा आगे भगा लीजिए, सही हो जाएगा। मुझे लग रहा है थोड़ा फंस रहा होगा।
देखिए इसके सपोर्ट में कितने लोग हैं? अनुपम मौर्य ने कहा नहीं, आ, दीपिका नहीं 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 नहीं। अरे ये कौन हाँ बोल रहा है? पंकज। अरे पंकजवा देखा सुधरा नहीं। अभी एक बार मैं बोला तो फिर कहेंगे कि हमको ऐसा काहे बोलते हैं, सब नहीं बोल रहे हैं। अरे कम से कम देख ही देखा बोल दो, नहीं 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 नहीं। वो भेड़ देखे हो, एक ठीक कुआं में कूदती ना सब कुछ जाती, तो इंसान भी वही करते हैं, लेकिन आप तो अलग लग रहे हो। वैसे अच्छा है, नहीं ये गलत है, लेकिन अगर सब दुनिया सही रास्ते पे ही जा रही है, हाँ कहेंगे अब सब लोग कहीं जाते हैं तो कपड़ा पहन के जाते हैं, तो हम कुछ अलग दिखेंगे, हम कपड़ा पहनेंगे ही नहीं तो क्या होगा, तो तुम गड़बड़ हो गए ना, समझ रहे हो ना। तो ऐसा नहीं, अगर सारी दुनिया सही रास्ते पे ही जा रही तो हमको भी उसी रास्ते पे जाना चाहिए, अगर दूसरा ऑप्शन ना हो तो। तो वैसे यहाँ पर है क्योंकि ये आंसर जो है गलत है। रोमन अंक में कभी भी स्मॉल लेटर नहीं लिखा जाता है, हमेशा कैपिटल लेटर ही लिखा जाता है, समझ रहे हैं ना, हमेशा कैपिटल लेटर लिखा जाता है, स्मॉल लेटर में लिखा हुआ रोमन अंक गलत माना जाता है। तो एक और बताइए, हम्म ए और बी, ये अंडर रूट थर्टी सेवन है, ये अंडर रूट थर्टी सिक्स है, इसमें से कौन रेशनल नंबर है यानी परिमेय संख्या है? इसमें कौन रेशनल नंबर है यानी परिमेय संख्या है, ए या बी? शोभित कुमार निवेदन है, निवेदन है, धैर्य बना के रखिए, सब्र बना के रखिए और क्लास देख लीजिए। प्रिया कुमारी कह रही ए, पंकज कह रहे हैं बी। प्रिया कुमारी अभी तुम ही बात कर रही थी ना, तभी तुम्हारी बुद्धि उधर चली गई है, तुम्हारा गलत है बाकी सबका सही है। प्रियंका ठाकुर, गौतम पटेल, चांदनी यादव, सौरभ और सुमित माली, नेहा गुप्ता, रचना, पूर्णिमा द्विवेदी, वंशिका। ठीक है भैया, वो मैंने बताया था कि कोई भी नंबर रेशनल नंबर होगी, पहले तो उसका वास्तविक फेस देखेंगे, चेहरा, हाँ अगर ढंक रखा है तो पहले खोल के देखेंगे वो है वही है कौन और है, समझ रहे हो। फिर डिफाइड करेंगे वो रेशनल नंबर है या नहीं है। कैसे? चेहरा खोलने का मतलब क्या है, इस पे वर्गमूल लगा है, अभी हम इस पे कुछ भी नहीं कह सकते ये रेशनल है कि नहीं है, ये परिमेय है या नहीं है। पहले उसको वर्गमूल निकालने की कोशिश करेंगे, उसको हटाएंगे चिन्ह, तब एकदम जब क्लियर सिग्नल मिलेगा तब बोलेंगे ये रेशनल है कि नहीं है। तो भैया हो इसमें से तो वर्गमूल का चिन्ह हटेगा नहीं, इसमें से चिन्ह हटेगा नहीं क्योंकि इसका कंप्लीटली वर्गमूल नहीं निकल सकता है, निकलेगा जोर जबरदस्ती करने से वो भी दशमलव में आएगा, समझ रहे हो ना, पॉइंट में आएगा, कंप्लीटली एक पूर्ण वर्ग संख्या वो है ही नहीं। इसका निकल जाएगा, सिक्स आएगा।
कितना आएगा? सिक्स आएगा। तो ये बी वाला क्या है? रेफनल नंबर होगी या इरेशनल होगी? ए वाला क्या है? इरेशनल। समझ में आया ना? आया ना समझ में? ये बताइए, समझिए, जैसे हमने तीस लिखा तो तीस को हम ऐसे लिख सकते हैं तीन बार एक्स एक्स, तो क्या चालीस को हम चार बार एक्स एक्स लिख सकते हैं? यस या नो? और अगर नो तो क्यों? बोलिए यस या नो, और अगर नो तो क्यों? सौरभ, सुप्रिया, ए भाई मजा ना ले तू लोग। हाँ।